हेलो Coder Army, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब अपनी जिंदगी में मचा रहे होंगे। तो भाई आज हम क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं। आज हम चार क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और कल हमने जो पढ़ा था वो पढ़ा था Binary Search का कॉन्सेप्ट। आज उससे रिलेटेड हम क्वेश्चन यहाँ पे सॉल्व कर रहे होंगे आराम से। तो बिना किसी देरी के आज हम स्टार्ट करते हैं। आज के सेशन में आज आपको बहुत मजा आने वाला है। यहां पे मैं अगर क्वेश्चन को पढ़ूं तो यहां पे लिखा कि first and last position of element in sorted array. एक एरे आपको गिवन है जो एक सॉर्टेड फॉर्म में है, जैसे यहां पे 5 7 7 8 8 10, ये है इंक्रीजिंग ऑर्डर में। भैया इंक्रीजिंग कैसे किया कहा आपने? यहां पे तो 7 7 दो बार आ रहा है, 8 8 दो बार आ रहा है। मैंने कहा इंक्रीजिंग ऑर्डर में है, स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग ऑर्डर में नहीं है। क्लियर है? ये पढ़ा था कहीं मैथ्स में? हाँ जी भैया। तो ये आपको एक एरे गिवन है, ये या तो इंक्रीज होगा या फिर उतना ही रहेगा। ठीक, जैसे 5 से 7 इंक्रीज हुआ, फिर 7 से 7 ही रहा, फिर 7 से 8 हो गया इंक्रीज होके, फिर 8 का 8 ही रहा, फिर 8 से 10 हो गया। क्लियर? इंक्रीजिंग ऑर्डर में मुझे ये दे रखा। अब मुझे इसमें बताना है, एक वैल्यू आपको यहां पे गिवन होगी टारगेट। क्या गिवन होगा? टारगेट। ये टारगेट आपको गिवन है जो यहां पे है 8। मुझे बताना है उसकी फर्स्ट और लास्ट अकरेंस कब हुई थी। तो मैं अगर यहां पे देखूं इसकी फर्स्ट अकरेंस 8 की कब हुई थी, तो मैं यहां से अगर देखूंगा तो फर्स्ट अकरेंस यहां पे हुई थी, तो उसका जो इंडेक्स होगा वो मुझे आउटपुट में देना है। और लास्ट अकरेंस 8 की कब हुई थी वो मैंने यहां पे देखा, तो वो मैंने यहां पे लिख दिया। तो ये दो वैल्यू को आपको आउटपुट में देना है। क्वेश्चन क्लियर? एक टारगेट वैल्यू मुझे गिवन होगी ऐसे करके, यहां पे 8 दे रखी है, 8 की फर्स्ट अकरेंस और लास्ट अकरेंस को मुझे आउटपुट में देना है। तो यहां पे मैं देख पा रहा हूं कि फर्स्ट अकरेंस मेरा 3 पे, लास्ट मेरा 4 पे। ओके, अगर मान लो 8 यहां पे होता तब आपका आउटपुट क्या होता? तो मुझे पता है फर्स्ट मेरा 3 इंडेक्स पे है और लास्ट मेरा फिफ्थ इंडेक्स पे, तो तब मैं अपने आंसर को 3 5 देता। यहां तक चमक रहा है? हाँ जी भैया चमक रहा है। तो इस तरीके से मैं अपने आंसर को ले सकता था। अब इसको सॉल्व करने का तरीका क्या होगा? तो मैंने कहा बड़ा सिंपल है, मैं यहां से 8 को ढूंढना शुरू करूंगा। क्या ये 8 है, क्या ये 8 है, क्या ये 8 है, क्या ये 8 है? उसने कहा है, रुक गया। तो मुझे पता चल गया है 3, फर्स्ट अकरेंस मिल गया। किसका? 8 का। अब मुझे इसका क्या ढूंढना है? लास्ट अकरेंस। वो कैसे ढूंढ सकता हूं? तो मैंने कहा पीछे से शुरू कर लेता हूं, पीछे से। तो मैंने कहा क्या ये 8 है? उसने कहा नहीं। मैंने कहा क्या ये 8 है? उसने कहा है। तो मैंने इसका इंडेक्स यहां पे लिख दिया और मेरा जो क्वेश्चन है वो मैंने सॉल्व कर दिया। चमक रहा है? हाँ जी भैया। तो इसको हम कैसे सॉल्व कर रहे हैं? लीनियर सर्च की हेल्प से। तो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या हो जाएगी? जब मैं एक एक करके पहली बार मैंने 8 को ढूंढा तो n क्लियर? जब मैं पीछे से ढूंढना शुरू करूंगा फिर मुझे एक बार वो मिला था तो वहां पे भी एन, एन एन का क्या होता है टू एन, तो मैं कह सकता हूं इसकी time complexity order of n time आपकी आई। हाँ जी भैया, एक बार मैंने आगे से ढूंढा एट को, एक बार मैंने पीछे से ढूंढा और मुझे एट मिल गया। तो एन जब मैं यहां से यहां आ रहा था, जब अगला वाला एन जब मैं यहां से यहां आ रहा था, तो मैं इतने में अपने आंसर को निकाल दे रहा हूं। क्लियर है? हाँ। अगर इस क्वेश्चन में सिर्फ एक ही एट होता तब आउटपुट क्या होता? अगर एक ही एट होता तो तब आउटपुट होता फर्स्ट अकरेंस भी यही है और लास्ट अकरेंस भी यही है, तब मैं थ्री थ्री देता। क्लियर है? हाँ जी भैया क्लियर है मुझे। अब मैंने कहा अगर इसी क्वेश्चन में आपको कह रहा है मान लो एट की जगह नाइन को ढूंढने के लिए कह रहा है, मैंने ढूंढा और मुझे नहीं मिला, उस केस में आपको आंसर देना है माइनस वन माइनस वन। ऐसे भी हो सकता है ना कि एक टारगेट वैल्यू आपको दे दे कि नाइन को ढूंढ के बताओ, मैंने ढूंढा मिला ही नहीं, जब नहीं मिलेगा तो मैं minus one minus one output पे दूंगा कि फर्स्ट अकरेंस भी माइनस वन पे, लास्ट अकरेंस भी माइनस वन पे। माइनस वन से वो ये समझ जाएगा कि ये एलिमेंट एग्जिस्ट ही नहीं करता। चमक रहा है? हाँ जी भैया। अब इसको सॉल्व कैसे कर सकते हैं, अब हम उस पे आते हैं। मैंने कहा जब भी मेरे पास सॉर्टेड ऑर्डर में डेटा रखा हुआ हो तो वहां पे Binary Search का आपका कॉन्सेप्ट लग रहा होगा, सिंपल सा। मैंने क्या कहा, जब भी आपके पास एक एरे गिवन है और वो सॉर्टेड फॉर्म में है और कुछ ढूंढने के लिए कह रहा है, तो हमेशा वहां पे Binary Search आप लगा सकते हैं। पर भैया यहां पे तो दो दो चीजें ढूंढनी है, फर्स्ट अकरेंस और लास्ट अकरेंस। मैंने कहा सही है। मैंने कहा एक काम हम कर सकते हैं, इस क्वेश्चन को दो पार्ट में बांट देते हैं। पहले पार्ट में मैं फर्स्ट अकरेंस को ढूंढूंगा और सेकंड पार्ट में मैं लास्ट अकरेंस को ढूंढूंगा, दो पार्ट में इसको डिस्ट्रीब्यूट करके। क्लियर है? हाँ। अभी मेरा मतलब है सिर्फ फर्स्ट अकरेंस को ढूंढने का। चमक रहा है? हाँ जी भैया। तो मैंने कहा इसमें मैं Binary Search लगा देता हूं। क्या लगा देता हूं? Binary Search. अब मैं कैसे ढूंढूंगा Binary Search की हेल्प से? तो मुझे पता है ये मेरा स्टार्ट होता है और ये लास्ट वाला मेरा एंड होता है। क्लियर? हाँ। तो मैं यहां पे लिख दूं कि स्टार्ट इक्वल टू जीरो, हाँ जी भैया, और एंड इक्वल टू क्या लिखूं? फाइव। क्लियर? पहले मुझे मिड वाला एलिमेंट ढूंढना पड़ता है। मिड वाला कैसे मिलता है? Zero plus five divided by two equal to two. Second index पे क्या रखा आपका? सेवन रखा हुआ है। क्या रखा हुआ है? सेवन। क्या seven equal to equal to eight है? भैया नहीं है। तो बताइए वो मुझे किस साइड को मिलेगा? मुझे पता है एट मुझे डेफिनेटली राइट साइड को मिलने वाला है। जब मैं राइट साइड में जाता हूं, ठीक, तो मुझे अपने स्टार्ट को यहां पे लेके आना पड़ता है, यहां पे। क्यों? क्योंकि मुझे पता है मुझे अब इस वाले एरे में सर्च करना है, इस वाले एरे में।
एट एट टेन, जहां पे इंडेक्स है फाइव फोर और थ्री, ये उसके लिए स्टार्ट हो जाएगा और ये उसके लिए एंड हो जाएगा। क्लियर है? हाँ जी भैया क्लियर है, है ना। मुझे पता है वो इधर को ही एग्जिस्ट कर रहा होगा, तो मैं इसको अपडेट करके लिख दूं क्या, थर्ड हम लिखते थे ना start equal to mid plus one, जब हम राइट साइड को ढूंढते हैं। अब मेरे पास ये एरे आ चुका है। अब फिर से वही काम करेंगे, थ्री प्लस फाइव आपका कितना होता है भैया, एट होता है, और divided by two equal to four. मैं गया यहां पे मुझे मिल गया, मुझे क्या मिल गया, एट मिल चुका है आंसर पे जो मुझे चाहिए था। अब क्या मैं अपने सॉल्यूशन को यहीं पे रोक दूं? आपसे एक प्रश्न मैं ये पूछ रहा हूं, वो कह रहा है कि आपको इसकी फर्स्ट अकरेंस को ढूंढना है। मुझे एट चाहिए था, मुझे एट मिल गया। क्या इस एट को फाइनल करना सही रहेगा? नहीं भैया, मैं मान लेता हूं अभी के लिए कि फर्स्ट अकरेंस ऑफ एट यही है, ठीक, जो फर्स्ट अकरेंस मैं ढूंढ रहा था वो यही है, ठीक, उसका इंडेक्स मैं नोट कर लेता हूं क्योंकि वही मुझे आउटपुट में देना है। मैंने नोट कर लिया, क्लियर है, क्योंकि मुझे एट ढूंढ रहा था, एट मुझे मिल गया। क्या इसको फाइनल कर दूं आंसर, यहां पे लूप ब्रेक करके बाहर निकल जाऊं? नहीं, क्योंकि आंसर लेफ्ट में अभी प्रेजेंट हो सकता है, हो सकता नहीं हो सकता, हाँ। तो इस केस में क्या करूंगा, जब मुझे मेरा आंसर मैच हो जाएगा उसके बाद सबसे पहला काम मुझे इसको अपडेट करना है, किसको, अपने फर्स्ट को, मतलब फोर्थ इंडेक्स में मेरी फर्स्ट अकरेंस हो सकती है, अभी मैं कंफर्म नहीं हूं, ठीक। तो मुझे पता है अब मुझे किस पार्ट में ढूंढने की जरूरत है, इस वाले पार्ट में, क्योंकि वो फर्स्ट अकरेंस की बात कर रहा है। क्लियर है? हाँ जी भैया क्लियर है। अब मेरा एरे अब इतना दिख रहा है, तो यही इसके लिए एंड और यही इसके लिए स्टार्ट होगा, होगा नहीं होगा? हाँ जी भैया होगा नहीं होगा। तो मैं इसको अपडेट करके क्या लिख दूं, थ्री लिख दूं। हाँ, अब फिर से मैंने वही काम करा, फिर से मिड मिड ढूंढो, three plus three divided by two three मिल गया। मैंने देखा क्या ये एट इक्वल टू एट है, उसने कहा है। जब है तो मैं, मुझे पता है अपने इसको मुझे अपडेट कर देना थ्री से कि फर्स्ट अकरेंस अब ये हो सकती है। क्लियर? अब मुझे पता है अब मुझे मेरा आंसर किधर को मिल सकता है, इस पे तो है ही, क्या पता लेफ्ट में एक और एट प्रेजेंट हो। जब मैं लेफ्ट में जाता हूं तो मैं क्या करता हूं, end equal to mid minus one, तो इसको टू कर दो। एंड अब किधर को पॉइंट करेगा, इधर को। जैसे अगर ये आपका एट है, ये स्टार्ट है, तो एंड कहीं इसको पॉइंट कर रहा होगा। क्लियर है? हाँ जी भैया क्लियर है। तो मुझे पता है अब मुझे रुक जाना है, अब मुझे रुक जाना है। कब रुक जाता हूं मैं? जब तक मेरे एंड की value greater than equal to है मेरे स्टार्ट से, तब तक मैं काम करता रहूंगा। जैसे मेरे स्टार्ट की वैल्यू एंड से बड़ी हो जाएगी मुझे रुक जाना है। जैसे ही मैं रुका मुझे मेरी फर्स्ट अकरेंस मिल गई।
क्लियर है? हाँ भैया क्लियर है। पूरा एल्गोरिथम वैसे ही होगा जैसे हमने पिछला वाला देखा था, थोड़ा सा स्लाइड चेंज इसमें हो रहा है। अब मैंने इसमें किया क्या, अगर मैं code पार्ट में आपको एक्सप्लेन करूं सिंपल से, मैंने क्वेश्चन में किया क्या है, मैंने एक स्टार्ट लिया है, start equal to zero, end equal to n minus one होगा। हाँ जी भैया यही होगा ना। हाँ, और क्या क्या मुझे चाहिए था, एक मिड चाहिए था, थोड़ा पतला कर लेते हैं इसे। हाँ, एंड मिड चाहिए था, और एक मैं फर्स्ट ले लेता हूं और फर्स्ट को इनिशियलाइज कर देता हूं माइनस वन से, क्लियर। और एक लास्ट ले लेता हूं, उसको भी इनिशियलाइज कर देता हूं माइनस वन से। माइनस वन से क्यों किया, अगर वो नंबर वहां एग्जिस्ट ही नहीं किया जिसको मैं ढूंढ रहा हूं, जैसे मैं पिछले में नाइन को ढूंढ रहा था, अगर नाइन मिले ही ना तो बाय डिफॉल्ट इसके अंदर कुछ भी चेंज नहीं होगा, माइनस वन माइनस वन फिर भी प्रेजेंट रहेगा। क्लियर है? हाँ, जैसे मैं यहाँ पे नाइन ढूंढ रहा था ना, नाइन नाइन कहीं प्रेजेंट नहीं होता, ठीक। तो अगर मैंने इसको इनिशियलाइज माइनस वन से कर रखा है फर्स्ट को, तो फर्स्ट में कुछ भी चेंज नहीं होगा, वो माइनस वन का माइनस वन ही रहेगा, तो उसको मैं आउटपुट में दे सकता हूं। ये मैंने लिख दिया। अब मैं अपने code को शुरू करता हूं कि वाइल लिख सकता हूं जब तक मेरा start less than equal to end रहे। क्लियर? हाँ भैया। अब यहां पे सबसे पहले मैं मिड को ढूंढता हूं, तो मिड को ढूंढने का तरीका क्या है, start plus end minus start divided by two. हाँ जी भैया यही है, यही है ना फॉर्मूला। हाँ जी भैया। उसके बाद क्या करना है, तीन कंडीशन आती है। या तो मेरा जो एरे मुझे दे रखा है, जो मिड को मैं ढूंढ रहा हूं, इक्वल टू इक्वल टू किसके बराबर है, जो मेरी टारगेट वैल्यू है उसके बराबर आ जाए। तो यहां पे मान लो मुझे कुछ कंडीशन अभी लिखनी है, ठीक। एल्स if में क्या हो सकता है कि जो मेरी टारगेट वैल्यू वो बड़ी है इससे, मेरे मिड से, ये ये दूसरी कंडीशन हो गई। और लास्ट कंडीशन क्या होगी, लास्ट यहां पे स्पेस छोड़ दिया मैंने, ठीक। और एल्स में कि मेरा एरे का मिड बड़ा है मेरे टारगेट से, यही होगा। हाँ भैया यही होगा। अब मुझे अपने क्वेश्चन को चेंज कहां पे करना है, क्या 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 कहां पे होगा, मुझे पता है इसमें तो मुझे चेंज नहीं करना। जब मुझे किधर को जाना है, राइट साइड को जाना है, तो वहां पे तो मुझे पता है start equal to mid plus one कर दो, क्लियर। और जब मुझे लेफ्ट साइड में आना है तो end equal to mid minus one कर दो।
क्लियर है? हाँ जी भैया क्लियर है। चेंज कहां पे हो रहा है? इस पे ही चेंज हो रहा है। जब मैंने यहां पे देखा कि जब मैं यहां पे था वो मैच हो गया था, मुझे एट चाहिए था, एट ही मेरा मैच हो गया, एट चाहिए था, एट मेरा मैच हो गया। उसके बाद मैं क्या कह रहा हूं उससे कि भाई तू जा और अब लेफ्ट साइड में भी एट को ढूंढने की कोशिश कर, क्योंकि लेफ्ट साइड में उसे फर्स्ट अकरेंस मिल सकती है, है ना। लेफ्ट साइड में जा, जाने के लिए कह रहा है और कह रहा है कि इसको स्टोर भी कर ले अपने अंदर, क्या पता मैं ही हूं फर्स्ट अकरेंस। ऐसा भी हो सकता है कि लेफ्ट में अगर तू जाए और तुझे एट मिल जाए तो उसको तू फर्स्ट अकरेंस बना लियो। तो वही मैं कर रहा हूं कि भाई फर्स्ट अकरेंस में क्या डाल दूंगा भैया, मिड की वैल्यू, और उसको कह रहा हूं अब तू किधर चले जा, लेफ्ट साइड में चले जाओ। तो लेफ्ट साइड में कैसे जाता हूं मैं, end equal to mid minus one. बताओ यहां तक चमका नहीं चमका, यहां तक चमका नहीं चमका, ये पूरा code, ये पूरा code चमका नहीं चमका? हाँ भैया चमका। मैंने कहा एक छोटा एग्जांपल ले लेते हैं, ऐसे करके, ऐसे करके, ठीक, ये एग्जांपल क्लियर? हाँ भैया। अब मैं क्या कर रहा हूं, मैंने फर्स्ट को माइनस वन मान रखा है, फर्स्ट अकरेंस ढूंढ रहा हूं, फर्स्ट को मैंने माइनस वन मान रखा है। स्टार्ट ये होगा, एंड वो लास्ट वाला है। स्टार्ट मेरा क्या है, जीरो होगा, और एंड क्या है, सेवन है। इनका मिड कौन होगा, seven plus zero divide by two कितना आएगा, थ्री। तो मैं यहां पे आया, ठीक, टारगेट वैल्यू में मेरी थ्री है कि थ्री की फर्स्ट अकरेंस और लास्ट अकरेंस को मुझे ढूंढना है, ठीक है। इसमें मैं पहले फर्स्ट अकरेंस को ढूंढ रहा हूं। मैं यहां पे गया, मैंने देखा यहां पे क्या रखा हुआ है, थ्री रखा हुआ है, तो मैंने इसको अपडेट कर दिया कि भैया ये थर्ड इंडेक्स में अभी प्रेजेंट है। क्लियर है? हाँ जी भैया क्लियर है। अब इसको किधर को ढूंढना चाहिए बताइए, क्या ये फर्स्ट अकरेंस है? मैंने उसको तो नोट कर लिया कि ये शायद फर्स्ट अकरेंस हो सकता है, लेकिन मैं ये भी कह रहा हूं कि भाई लेफ्ट साइड में जाके एक बार चेक कर ले, क्या पता वहां भी थ्री प्रेजेंट हो, तो वो आपका फर्स्ट अकरेंस हो सकता है। क्लियर? तो मैं इसको बोलूंगा अब तुझे इसमें तू ढूंढने की कोशिश कर, इसमें ऐसे करके two three three zero one two, clear? तो मैं एंड को क्या बना रहा हूं, मिड माइनस वन, तो मिड माइनस वन टू हो गया, क्योंकि यही मेरा एंड होगा, इस एरे में मुझे ढूंढना है, ये मेरा स्टार्ट है, स्टार्ट में कुछ चेंज नहीं। फिर से वही मिडिल वाला एलिमेंट को ढूंढो, तो मिडिल वाला एलिमेंट क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा। क्लियर? हाँ भैया। यहां पे क्या रखा है, थ्री रखा है। मेरे टारगेट वैल्यू क्या थी, थ्री थी। क्या थी टारगेट, क्या थी, थ्री थी। जब मेरा जिसको मैं ढूंढ रहा हूं और टारगेट सेम आता है तो मैं क्या करता हूं, सबसे पहले उसका इंडेक्स इसमें डाल देता हूं।
क्लियर है? अब इसमें वन आ चुका है, सिंपल है। हाँ भैया सिंपल है। अब मुझे पता है कि यहां पे तो थ्री प्रेजेंट है। अब मैं बोल रहा हूं, मैंने वो तो नोट कर लिया है क्योंकि फर्स्ट अकरेंस वो कह रहा है कि मैं हो सकता हूं, लेकिन वो कह रहा है एक बार तू लेफ्ट में भी चेक कर ले, क्या पता उधर थ्री प्रेजेंट हो, अगर है तो इसको हम चेंज कर सकते हैं, नहीं है तो मैं ही फर्स्ट अकरेंस रहूंगा। सिंपल है। हाँ, तो मैंने कहा अब मैं लेफ्ट साइड में चेक करूंगा, तो लेफ्ट साइड में अब एरे का साइज बचा है ये, यही मेरा एंड होगा और यही मेरा स्टार्ट होगा। क्लियर? हाँ जी भैया क्लियर। तो जब मैं लेफ्ट साइड में मूव करता हूं तो मिड माइनस वन कर लेता हूं, यहां पे वन था, वन माइनस वन जीरो, ऐसे करके, इसलिए इसी को पॉइंट कर रहे हैं। फिर start plus end divided by two करूंगा अगर, तो मेरे, मेरे को मिड यही मिलेगा, यही मिलेगा ना। हाँ, क्या ये two equal to equal to three है? नहीं है। तो वो क्या कहेगा कि भाई इधर आंसर नहीं है, आप राइट साइड को जाइए। जब मैं राइट साइड को जाता हूं तो स्टार्ट कहां चले जाता है, एक आगे चले जाता है इधर को, स्टार्ट इधर इधर को, यही करता हूं ना, start equal to mid plus one, one पे आ जाता है। मुझे पता है एंड इसको पॉइंट कर रहा है, स्टार्ट उससे आगे निकल चुका है, अब मुझे रुक जाना है। जब मैं रुक गया तो मेरे फर्स्ट के अंदर क्या वैल्यू पड़ी है, वन, तो वन वाला मेरा फर्स्ट अकरेंस निकल गया। वही मैंने यहां पर किया था। जब मेरा मैच हो जाता है, बाकी और कहीं चेंज नहीं है, जब मेरा मैच हो जाता है तो सबसे पहले मैं मिड को स्टोर कर देता हूं फर्स्ट अकरेंस में, और उसको कहता हूं लेफ्ट में जाके ढूंढ ले, क्या पता ये तो ये सेम एलिमेंट लेफ्ट में दोबारा मिल जाए। चमका? हाँ भैया चमका। अब मैंने कहा मुझे किधर को ढूंढना है, लास्ट अकरेंस, क्या ढूंढनी है उसकी, लास्ट अकरेंस। अब लास्ट अकरेंस कैसे ढूंढेंगे बताइए? यहां तक चमका नहीं चमका? अगर चमका तो लिख दो भैया चमक गया अच्छे से। हाँ, अब मुझे लास्ट अकरेंस ढूंढनी है, सेम काम होगा। सबसे पहले ये मेरा स्टार्ट होगा, इसके लिए अलग code लिखना पड़ेगा, और ये मेरा एंड होगा। थोड़ा पॉज करो, सोचो एक बार क्या कैसे आंसर निकलेगा। Start equal to zero, end equal to seven. Clear है? हाँ भैया क्लियर है। अब यहां से स्टार्ट करते हैं, टारगेट वही थ्री है मेरा, और जो मेरा लास्ट है उसको मैंने इनिशियलाइज कर रखा है माइनस वन से, क्योंकि अगर इसके अंदर कोई भी वैल्यू अगर अपडेट नहीं होती है तो माइनस वन आउटपुट में आ जाए। यहां तक सबको क्लियर। मैंने कहा पहले मिडिल वाला एलिमेंट, मिडिल वाला एलिमेंट क्या मिलेगा इसको, इसमें सेवन प्लस जीरो कितना आएगा आपका, zero plus seven divided by two, मुझे पता है थ्री आएगा। मैं यहां पे गया, मैंने देखा यहां पे क्या लिखा है, थ्री लिखा है। क्या लिखा है, थ्री। टारगेट क्या था, थ्री। तो मैंने मुझे कहा मुझे मेरा थ्री मिल चुका है। क्या मिल चुका है, थ्री मिल चुका है। तो मैंने कहा इसका इंडेक्स मैं स्टोर करा लेता हूं कि शायद यही मेरा लास्ट अकरेंस हो। क्लियर है कि शायद यही मेरा लास्ट अकरेंस हो थ्री का, इसलिए मैंने इसको स्टोर करा दिया। चमक रहा है? हाँ भैया चमक रहा है। अब मैंने इसको बोला ये तो थ्री है, अब आप खुद सोचो थ्री की लास्ट अकरेंस किधर को मिलेगी उसे, क्या उसे लेफ्ट जाना चाहिए, ये कहीं नहीं जाना चाहिए, यहीं रुक जाना चाहिए और आगे चेक नहीं करना चाहिए, या फिर राइट साइड को जाना चाहिए?
जाहिर सी बात है ना, राइट को भी मिल सकता है, है ना। लेफ्ट में आके फायदा नहीं है क्योंकि वो कुछ लोअर इंडेक्स वाला मिलेगा, उसे लास्ट अकरेंस वाला चाहिए। ये तो उसने स्टोर करके रख लिया, तो कहेगा कि आप राइट साइड को चले जाइए जब मैं लास्ट अकरेंस ढूंढ रहा हूं। अब मेरे पास ये दे रखा है three four five six four five six seven, clear है? हाँ, जब मैं राइट साइड को जाता हूं तो मैं स्टार्ट को क्या करता हूं, मिड प्लस वन, मैं इसको फोर बना देता हूं। ये स्टार्ट हो गया, एंड में कुछ चेंज नहीं होता, मैंने उसे एरे को तोड़ के नीचे लिखा हुआ है। फिर से मिडिल वाला ढूंढूंगा, फोर प्लस सेवन इलेवन, फिफ्थ वाला आपको मिल गया। वहां पे क्या एलिमेंट रखा हुआ है भैया, फोर रखा हुआ वहां पे। क्या फोर इक्वल टू इक्वल टू आपका थ्री है? नहीं है। तो आपको थ्री कहां मिलेगा? ये लेफ्ट साइड में मिल सकता है। तो मैंने इसको कहा यहां पे तो नहीं मिलेगा, आपको लेफ्ट साइड में ढूंढना पड़ेगा। तो लेफ्ट साइड में मेरा थ्री है, यही मेरा एंड, यही मेरा स्टार्ट हो जाएगा। क्लियर है? हाँ जी भैया, यही है ना कि फोर क्या है, ग्रेटर है किससे, मेरा जिस वैल्यू को मैं ढूंढ रहा हूं, तो वो वैल्यू किधर मिल सकती है, अब लेफ्ट में मिल सकती है। हाँ, तो वही मैंने उसको बोला लेफ्ट में आप चले जाइए, ठीक। तो एंड इक्वल टू क्या हो जाता है, मिड माइनस वन, फाइव में से एक गया फोर, तो इसलिए ऐसे करके मैंने अपडेट किया। अब मैंने फिर से वही four plus four divided by two क्या आता है, फोर ही आता है। मिड वाला एलिमेंट ढूंढना, टारगेट क्या है, थ्री, थ्री इक्वल टू थ्री है, थ्री इक्वल टू थ्री है, तो मुझे पता चला कि यार थ्री मुझे मिल चुका है, तो उसका इंडेक्स मैंने स्टोर करा लिया ऐसे करके। अब जब मुझे थ्री मिल चुका है, अब मुझे थ्री की लास्ट अकरेंस किस साइड को मिलेगी, अब मुझे यहां पे लेफ्ट आना चाहिए राइट जाना चाहिए, बताइए। जाहिर सी बात है राइट को जाना चाहिए, यहां पे तो मुझे थ्री मिल गया, इधर के थ्री लेके मुझे फायदा नहीं है, है ना। मैं बोलूंगा उधर अगर कोई थ्री है उसको आप उठा दो, तो उधर जाने के लिए राइट, उधर जाने के लिए राइट, जी हाँ उधर जाने के लिए राइट मुझे करना पड़ेगा, तो स्टार्ट यहां पहुंच जाएगा। स्टार्ट को कर दूंगा मैं मिड प्लस वन, तो ये फाइव बन जाएगा। जैसे ही बन गया लूप ब्रेक हो जाएगा और मुझे मेरा आंसर मिल जाएगा। लास्ट अकरेंस मुझे मिल चुका है, चमक रहा है। हाँ, तो मेरे code में क्या कहां पे डिफरेंस आएगा, पूरा code वैसे ही था, सिर्फ इस वाली स्टेटमेंट में चेंजेस आएंगे। कौन सी वाली में? इस वाली में, इसमें पूरा code वैसे ही रहेगा, बस इसमें मेरा चेंज आ जाएगा। मुझे यही code यहां पे कॉपी करना है और सिर्फ इसमें चेंज आएगा। इसमें क्या हो जाएगा, लास्ट इक्वल टू क्या लिख दूंगा, मिड। अब मुझे पता जब मैं लास्ट अकरेंस ढूंढ रहा हूं तो मुझे राइट साइड में जाना पड़ता है, किधर, राइट साइड में। तो राइट साइड में जाने के लिए start equal to mid plus one, बाकी code बिल्कुल सेम होगा आपका। बताइए चमक रहा है नहीं चमक रहा है? सेम code दोबारा लिखूंगा, अब मुझे मेरा आंसर मिल जाएगा, सिर्फ इस वाले पार्ट पे चेंज होगा जब वो बराबर होते। आई होप इसने आपको कुछ सेंस बनाया होगा, बनाया। अब मैं अगर टाइम कॉम्प्लेक्सिटी की बात करूं तो इसकी कितनी होगी, लॉग एन, क्योंकि Binary Search ही लग रहा है। जो ये वाला होगा इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी कितनी होगी, log n. Log n log n को अगर ऐड करूंगा तो क्या बनेगा, टू लॉग एन बनेगा, मतलब ओवरऑल टाइम कॉम्प्लेक्सिटी भाई आपकी आ रही है ऑर्डर ऑफ लॉग एन।
बताइए पूरा क्वेश्चन चमका नहीं चमका? भाई ये चमक गया, ये तो जरूरत से ज्यादा मुझे चमक गया। तो क्या अब हम इसके इंप्लीमेंटेशन पार्ट में जा सकते हैं? जी हाँ भैया, तो चलो इसको इंप्लीमेंट करते हैं। तो चलिए अपने फर्स्ट क्वेश्चन को शुरू करते हैं। हमें यहाँ पे ढूंढ चाहिए फर्स्ट और लास्ट पोजीशन एलिमेंट की, किसमें? एक सॉर्टेड एरे में। हमें एक वेक्टर गिवन है, वेक्टर भी एरे जैसा ही होता है, और हमें अपना आंसर जो रिटर्न करना है एक वेक्टर के फॉर्म में ही आंसर को रिटर्न करना है। वो वेक्टर कैसे क्रिएट करेंगे वो अभी हम देख लेंगे। तो पहले हम अपनी प्रॉब्लम स्टेटमेंट में आते हैं। पहले मैं ढूंढूंगा कि फर्स्ट फिर लास्ट, क्लियर? हाँ जी भैया। तो सबसे पहले मुझे एक स्टार्ट देना पड़ेगा जिसको मैं जीरो से इनिशियलाइज करूंगा, फिर एक एंड लूंगा, उसको किससे इनिशियलाइज करना है? Nums dot size minus one. Clear है कि कितने नंबर ऑफ एलिमेंट इसके अंदर प्रेजेंट है, वो मैं नम्स डॉट साइज से निकाल देता हूं। और क्या क्या चाहिए इसके लिए मुझे? एक मुझे फर्स्ट अकरेंस, उसको मैं माइनस वन से इनिशियलाइज कर रहा हूं, एक लास्ट उसको भी माइनस वन से, और एक मिड। अब सबसे पहले मैं फाइंड करूंगा क्या? Find First और फिर फाइंड लास्ट, दो दोनों के लिए अलग अलग लूप चलेंगे। तो पहले मैं फर्स्ट को ढूंढने के लिए आता हूं कि फर्स्ट अकरेंस मुझे कैसे मिलेगी। तो मैं वही वाइल लूप चलाऊंगा और start less than equal to end कर दूंगा। क्लियर है? हाँ जी भैया क्लियर है। अब मैं जब यहां पे आया, सबसे पहले मेरे पास क्या होना चाहिए? मिड एलिमेंट कैसे मैं निकालूंगा? तो मिड एलिमेंट का हमें पता है कैसे निकालते हैं, start plus end minus start divided by two. ये मैंने निकाल दिया मिड एलिमेंट। अब यहां पे मुझे कंपैरिजन करने पड़ेंगे। तो तीन टाइप के कंपैरिजन होंगे, या तो वो नम्स का जो भी एलिमेंट है वो टारगेट के इक्वल हो, या फिर उससे छोटा हो, या उससे बड़ा हो। तो पहले हम कंडीशन लिखते हैं कि if nums of mid किसके इक्वल आता है, मेरी टारगेट वैल्यू के बराबर अगर आ जाता है, तो मुझे क्या करना पड़ता है यहां पे, जब ये इसके इक्वल आ जाता है तो भैया मेरे फर्स्ट को अपडेट कर दो मिड से। और अब मुझे किधर को जाना है, जब मैं फर्स्ट अकरेंस ढूंढता हूं, ये एलिमेंट मुझे मिल चुका है, अब मुझे लेफ्ट साइड में ही इसको लेके जाना है, तो end equal to mid minus one, ये मैं कर लेता हूं। फिर एल्स if मैं लिखता हूं, अगर मेरी यही कंडीशन, इसको कॉपी कर लेते हैं और यहां पेस्ट कर लेते हैं। अगर मेरा नम्स का मिड मेरा छोटा हो किससे, टारगेट से, तो मुझे किस साइड मूव करना पड़ता है, राइट साइड को। किधर को, राइट साइड को। तो राइट साइड में जाने के लिए मुझे पता है किधर कैसे जाना है, स्टार्ट को राइट साइड में लेके चले जाओ, ये लीजिए। और एल्स में कि मेरा नम्स का मिड बड़ा होता है तो मुझे पता है वो मुझे लेफ्ट साइड में मिलेगा, तो end equal to mid minus one. इस तरीके से मैंने इसको code को एग्जीक्यूट किया। अब मुझे ढूंढना है लास्ट, किसको ढूंढना है, लास्ट को। पर लास्ट में जाने से पहले मुझे क्या करना पड़ेगा फिर से, अब मुझे पहले स्टार्ट को फिर से जीरो पे लाना पड़ेगा, है ना, क्योंकि उसकी पोजीशन बिगड़ चुकी होगी इससे, हाँ जी। और एंड को भी उसकी सही पोजीशन पे लाना पड़ेगा कि nums dot size minus one, दोनों को मैं सही पोजीशन पे लेके आ गया। मैंने कहा उसका code भी पूरा यही होगा, स्लाइड सा चेंज होगा जो मैंने आपको बताया था।
तो इसको यहां पेस्ट कर लेते हैं, ये लीजिए। अब यहां पे भी मैं सेम काम ही कर रहा हूं कि while start less than equal to n, पहले मिड एलिमेंट को ढूंढा, फिर जब वो मेरे टारगेट के इक्वल बन गया तो फर्स्ट की जगह मैं उसको किसमें डालूंगा, लास्ट में। ये मैंने चेंज कर दिए। और किधर को मूव करूंगा, राइट साइड में, क्योंकि मुझे लास्ट अकरेंस उसकी ढूंढनी है। तो लास्ट को, sorry, start equal to mid plus one, right side में मूव करने के लिए। बाकी आपके वैसे ही रहेंगे, बाकी में कुछ भी चेंज नहीं आएगा। अब यहां तक मुझे फर्स्ट और लास्ट की वैल्यू इससे मिल जाएगी दोनों से। अब मुझे क्या करना है, दोनों को वेक्टर के फॉर्म में रिटर्न करना है। अब देखो वेक्टर हम कैसे क्रिएट करते हैं, जैसे हम एरे बनाते हैं ना वैसे ही हम वेक्टर को भी बनाते हैं। तो देखो वेक्टर को बनाने का सिंपल सा फंडा है, वेक्टर वेक्टर लिखते हैं, क्लियर, ऐसे करके सिंटैक्स आता है। किस टाइप का वेक्टर बनाना है, जैसे इंटीजर टाइप का एरे बनाता हूं वैसे ही इसको बताना पड़ता है कि मुझे इंटीजर टाइप का चाहिए। वेक्टर का नाम, मान लो मैं उसका नाम दे रहा हूं ए, इस टाइप से मैं उसको बना सकता हूं। अब अगर मुझे मुझे उसका साइज भी बताना है तो मैं ऐसे करके उसका साइज बता सकता हूं। क्लियर है कि दो साइज का चाहिए, उसमें मुझे किस किस को डालना है, फर्स्ट और लास्ट को। इस तरीके से मैंने वेक्टर को क्रिएट कर दिया। बाकी अब वेक्टर को आप वैसे ही यूज कर सकते हो जैसे मैं नॉर्मल एरे यूज करता हूं कि ए जीरो के अंदर क्या डाल दो, फर्स्ट को, और ए वन के अंदर किसको डाल दो, लास्ट को, और रिटर्न कर दो वेक्टर को ही। ये लीजिए, तो इसको रन कर लेते हैं। ये हमारे सारे टेस्ट केस पास, इसको करते हैं सबमिट और हमारे सारे टेस्ट केसेस पास। तो इस तरीके से हमने सीखा कि फर्स्ट और last position of element in sorted array को हम किस तरीके से फाइंड कर सकते हैं। आप इस code को थोड़ा बहुत और ऑप्टिमाइज कर सकते हैं, थोड़ा बहुत, ओके, कोई मेजर ऑप्टिमाइजेशन नहीं होगा। आप अगर इसको थोड़ा सा और डिबग करोगे तो शायद आपको क्या पता नई अप्रोच मिल जाए। ओके, कोई मेजर चेंज नहीं होने वाला, छोटा मोटा मैं कह रहा हूं। अब हमने अपने फर्स्ट क्वेश्चन को अच्छे से सॉल्व कर लिया है। अब हम आते हैं सेकंड क्वेश्चन पे जंप करने। अब हमारे पास एक एरे गिवन है इस तरीके से, ये एरे है, इसका नाम ए आर आर ले लेते हैं। यहां पे एक टारगेट वैल्यू दे रखी है, जैसे यहां पे फोर दे रखी है। तो मुझे बताना है अगर ये फोर इसमें प्रेजेंट होता इस एरे में तो उसकी सही पोजीशन क्या होती। एरे जो भी है आपको दे रखा है, ये एक सॉर्टेड फॉर्म में गिवन है और इसमें हर एक जो नंबर है वो डिस्टिंक्ट है, हर नंबर अलग अलग है, ये गिवन है क्वेश्चन में। क्लियर है? तो मैं कह सकता हूं ये जो भी एरे मुझे गिवन है ये स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग ऑर्डर में होगा, होगा नहीं होगा? हाँ, क्योंकि हर डिजिट क्या है, डिस्टिंक्ट है, ये गिवन है क्वेश्चन। अब मुझे बताना अगर ये फोर प्रेजेंट होता इस एरे में तो कौन से इंडेक्स में वो प्रेजेंट होता। तो अगर मैं देखूं यहां पे फोर यहां पे प्रेजेंट है और कौन से इंडेक्स पे वन, तो वन मुझे आउटपुट में देना है।
भैया ये क्या बात हुई, इस टाइप के क्वेश्चन तो हमने पहले भी कर रखे हैं। मैंने कहा अगर इसमें फोर की जगह अगर मुझे फाइव दे देता तब मेरा आंसर क्या होता? अगर फाइव इस एरे में प्रेजेंट होता तो कौन से इंडेक्स में आता बताइए? वन पे नहीं आ सकता, यहां पे भी नहीं आ सकता, आता तो यहां पे आता। अब बाकी सिक्स एट टेन फोर्टीन सिक्सटीन एटीन एक ही पोजीशन आगे खिसकते। तो फाइव के लिए आंसर मुझे देना है टू को, कि उसकी सही पोजीशन टू होगी अगर फाइव इसका पार्ट होता। बताइए चमक रहा है या नहीं चमक रहा है? हाँ जी भैया, क्वेश्चन क्लियर। हाँ, अब इसको सॉल्व कैसे कर सकते हैं हम? अब इसको सॉल्व करने के तरीके पहले ब्रूट फोर्स अप्रोच, जिसमें हम लीनियर सर्च लगा रहे होंगे। मान लीजिए टारगेट वैल्यू मुझे फोर दे रही है, तो मैंने देखा क्या ये फोर के इक्वल है? नहीं है। उसने कहा इससे छोटा ही है, तो मुझे पता आगे ही वो कहीं आएगा। मैंने कहा ये फोर के इक्वल है, उसने कहा है, तो मुझे पता चल जाएगा यही इसका इंडेक्स है। तो यहां से तो मुझे ये पता चल गया कि जब भी मैं एरे ऑफ जो भी मैं ढूंढ रहा हूं ये वाला, ठीक है, इक्वल टू इक्वल टू किसके बराबर आ जाए, मेरे टारगेट वैल्यू के, तो वहां पे तो मुझे डायरेक्ट अपना आंसर मिल जा रहा है, डायरेक्ट रिटर्न कर लेता हूं सीधा, यही मेरा आंसर होने वाला है। कौन सा? जो भी यहां पे इंडेक्स होगा, जो भी प्रेजेंट होगा। क्लियर है? अगर ये बराबर आ जाता है, ये तो लीनियर सर्च के लिए हो गया। अब अगर फाइव के लिए अगर मैं सर्च करने के लिए जाता, मैंने यहां पे देखा क्या ये फाइव के इक्वल है? नहीं। उसने कहा छोटा है, तो मैंने कहा यहां पे तो फाइव कभी नहीं आ सकता, आएगा तो इसके आगे आएगा। मैं यहां पे गया, मैंने कहा क्या ये फाइव के इक्वल है? उसने कहा नहीं है। उसने कहा ये तो छोटा है, मुझे पता है आएगा तो इसके आगे आएगा। मैंने कहा क्या फाइव के इक्वल है? उसने कहा नहीं है, तो मुझे ये तो कंफर्म है उसके इक्वल नहीं है। उसने कहा इससे बड़ा है। अब जब मुझे फर्स्ट टाइम उससे बड़ा नंबर मिलता है तो मैं बोल दूंगा कि भाई यहीं पे मेरा क्या आने वाला है, फाइव आने वाला है। बोल सकता नहीं बोल सकता? हाँ भैया बोल सकता हूं। तो आउटपुट में मुझे क्या देना पड़ेगा, टू। क्लियर? हाँ। अब लीनियर सर्च से इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या हो सकती है? जाहिर सी बात है ऑर्डर ऑफ एन टाइम होगा वर्स्ट केस में, क्योंकि मैं ढूंढते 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 लास्ट तक भी पहुंच सकता हूं। क्लियर है? हाँ। अगर इसमें मुझे 17 के लिए बोलता तो मैं एक एक करते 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 यहां तक पहुंच सकता था। मैं देखता कि यार ये 17 से छोटा है, ये भी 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 छोटा है, ये बड़ा है पहली बार, तो उसकी सही पोजीशन यहीं पे आती। इक्वल तो कोई था नहीं, सबसे पहला जो बड़ा नंबर, तो मैं बोलता यहां पे आता, तो ऑर्डर ऑफ एन इसकी क्या हो जाती, टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हो जाती। तो बताइए चमका या नहीं चमका? हाँ भैया चमक रहा है। लीनियर सर्च से तो हम कर लेंगे, लेकिन टाइम कॉम्प्लेक्सिटी आएगी ऑर्डर ऑफ एन। यहां पे हम एक पैटर्न अगर मैं एनालाइज करने के लिए आपसे कहूं, मैं देख पा रहा हूं जो एरे मुझे गिवन है वो एक सॉर्टेड फॉर्म में है, और जब भी हमारे पास सॉर्टेड फॉर्म में डेटा दिया हुआ है तो बहुत हाई चांसेस है वहां पे कि Binary Search का कॉन्सेप्ट लग रहा हो। अच्छा, अगर मैं सिर्फ फोर के लिए Binary Search लगाता इसमें, जब मुझे पता है फोर प्रेजेंट है, तब तो मैं नॉर्मल Binary Search लगाता जो हम लगाते हैं कि पहले मैं मिडिल में जाता, इसका मिडिल ये होता, क्लियर है। मैं देखता फाइव फोर क्या है, छोटा है किससे, एट से, तो मुझे पता है मुझे कहां जाना है, लेफ्ट में। अब मेरे पास ये वाला पार्ट बचा है, तो इसका मिडिल हो जाता ये, मुझे मेरा फोर मिल जाता, फोर इक्वल टू फोर, मैं इंडेक्स को रिटर्न कर लेता। ये कब होता, जो टारगेट वैल्यू जब इसमें प्रेजेंट होती। अब जब टारगेट वैल्यू प्रेजेंट नहीं है उस केस में क्या होगा, उसको कैसे कवर करेंगे भैया, वो हमारा मेन इंपॉर्टेंट चीज है। हाँ जी, अब अगर मैं आपसे बोलूं, इसको भी हम सॉल्व वैसे ही कर सकते हैं जैसे अभी तक मैंने करा था। अब जो मैं आंसर दूंगा वो इस इंडेक्स में रख के दे देता हूं, मान लो इसमें रख के मैं अपना आंसर दे दूंगा। सेम काम मुझे यहां पे करना है। मैं फाइव को ढूंढने गया, इनिशियली तो मुझे पता नहीं है ना यार कि फाइव इसमें प्रेजेंट है या नहीं है, मुझे ये भी थोड़ी ना पता था फोर प्रेजेंट है या नहीं है। क्लियर है? हाँ, मैं यहां पे गया थर्ड इंडेक्स पे, मिडिल वाले पे, मैंने देखा ये क्या है, एट है, वो क्या है, फाइव है, इक्वल तो नहीं है, तो फाइव किधर प्रेजेंट हो सकता है, जाहिर सी बात है लेफ्ट साइड में होगा, होगा नहीं होगा? हाँ भैया लेफ्ट साइड में ही होगा। तो मैं बोलूंगा तुझे लेफ्ट साइड में ढूंढना है, लेकिन लेफ्ट साइड में जाने से पहले हमेशा मुझे एक काम करना है, मुझे इस वाले का इंडेक्स इसके अंदर स्टोर करा देना है, जो मेरा आंसर होने वाला इसके अंदर स्टोर करा दूंगा। क्यों? ऐसा हो सकता है कि इधर मुझे फाइव मिले ही ना, हो सकता है ना, हाँ, और ऐसा भी हो सकता है कि इधर जितने भी नंबर हो, इधर जितने भी नंबर हो वो फाइव से छोटे हो। अभी तो मुझे दिख रहा है यहाँ पे सिक्स है, पर क्या ऐसा हो सकता है कि इधर जितने भी नंबर दिखे मुझे वो सब फाइव से छोटे थे, ऐसा हो सकता है, प्रोबेबिलिटी है, है ना। और छोटे होंगे तब तो मुझे आंसर यही देना पड़ता। अगर इसमें इसकी जगह ऐसा रहता वन टू थ्री, तब तो फाइव इसी इंडेक्स में आता ना, आता नहीं आता? हाँ, तो वो मैंने स्टोर करा लिया। कब स्टोर करा रहा हूं? जब मुझे पता है कि यहां पे जो वैल्यू मेरी रखी हुई है वो ग्रेटर है मेरे टारगेट वैल्यू से। मुझे ये कंफर्म है कि मुझे लेफ्ट जाना है, लेफ्ट में जाने से पहले मैं उसका इंडेक्स स्टोर करा दे रहा हूं जो मुझे आंसर भी देना है, ताकि मुझे ये पता रहे कि अगर इधर मुझे फाइव से बड़ी वैल्यू ना मिल पाए तो एटलीस्ट मैं इसको तो स्टोर करा दूंगा, या फिर फाइव ही ना मिल पाए एटलीस्ट मेरे पास कुछ तो रहे आंसर में बोलने के लिए। क्लियर? हाँ, अब मेरे पास ये मेरा एरे बचा हुआ है लेफ्ट में आने के बाद वन फोर और सिक्स, जीरो वन और टू, इसका मिडिल कौन होगा? ये होगा। क्लियर? हाँ, क्या four equal to equal to five है? नहीं, मैं बोल रहा हूं फोर क्या है, छोटा है, किससे? फाइव से। तो बताइए फाइव किस साइड को मिलेगा आपको, लेफ्ट साइड में या राइट साइड में? जाहिर सी बात है राइट साइड में।
क्लियर? क्या इसके इंडेक्स को भी इसके अंदर डालना चाहिए? नहीं। क्यों? क्योंकि मुझे पता है वो यहां पे तो नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि ये वैल्यू इससे छोटी है। वो कहां पे आ सकता है? या, या तो फाइव मुझे मिल जाए, या फाइव से जो सबसे पहला बड़ा नंबर है वो वहीं पे फाइव आ सकता है, वहीं पे तो आएगा। या तो फाइव वहां पे आएगा जहां पे फाइव लिखा हुआ हो, या फिर वहां पे आएगा जो फाइव से बड़ी वैल्यू हो, पहली बड़ी वैल्यू, वो सिक्स भी हो सकती है, सेवन भी हो सकती है, एट भी हो सकती है एरे के अंदर। क्लियर है? हाँ, इसलिए मैंने इसको स्टोर नहीं करा। इसके अंदर क्या स्टोर हो रहा है? आंसर, जो मैं लास्ट में रिटर्न करूंगा। तो अभी तक इसमें तो थ्री पड़ा हुआ है, तो इसने कहा आपको जाना राइट साइड में। जब मैं राइट साइड में जा रहा हूं, ठीक, तो मेरे पास एरे इतना ही बचा हुआ है, सिक्स बचा हुआ है, इसके ऊपर टू लिखा हुआ है। यही स्टार्ट हुआ, यही एंड है, यही तो मेरा स्टार्ट है, यही एंड है। हाँ जी भैया, अब इसका मिडिल भी यही होगा। हाँ, मैंने देखा क्या ये six equal to equal to five है, उसने कहा नहीं है, उसने कहा नहीं है। जब नहीं है तो मैंने देखा ये सिक्स फाइव से बड़ा है, उसने कहा है। जब बड़ा होता है तो मुझे क्या स्टोर कराना पड़ता है? इंडेक्स। क्लियर है? क्योंकि मैं समझ सकता हूं कि यहां पे फाइव आ सकता है, पहले वहां पे थ्री था, पहले मैंने सोचा फाइव यहां पे आ सकता है, लेकिन एट से भी छोटी वैल्यू मुझे मिल गई जो फाइव से बड़ी थी, वो क्या थी? सिक्स। वहां पे अब फाइव आना चाहिए, तो वो मैंने स्टोर करा दिया। अब जब मैंने वो स्टोर करा रखा है तो अब मुझे किधर को जाना चाहिए फाइव को ढूंढने के लिए? इधर जाना चाहिए, इधर जाना चाहिए? भैया लेफ्ट को जाना चाहिए। लेफ्ट में तो कुछ बचा ही नहीं है, जब बचा ही नहीं है तो मेरा लूप एंड हो गया और मुझे मेरा आंसर मिल गया। बताइए चमका या नहीं चमका? हाँ जी भैया चमक गया, ये तो बहुत बढ़िया कॉन्सेप्ट था भैया और मजा भी आया। तो मैंने कहा यही स्ट्रेटेजी हम सब के लिए यूज कर रहे होंगे आराम से, प्यार से, समझ रहे हो? हाँ भैया। तो अब इसको code पार्ट में कैसे कन्वर्ट करेंगे, code पार्ट में वो कैसे करेंगे वो देख लेते हैं। मेरे पास तीन ही कंडीशन होती है, तीन कंडीशन होती है, उन्हीं को लिख देता हूं कि इफ, अगर इसको एरे बोल दूं, अगर मेरा एरे का मिड क्या हो, इक्वल टू इक्वल टू आ जाए, किसके बराबर? इंडेक्स के बराबर ही आ जाए, सॉरी इंडेक्स नहीं, टारगेट के बराबर आ जाए। उस केस में तो मुझे पता है कि यही मेरा आंसर है। कौन? ये मिड वाला। मैं फोर को ढूंढा था, फोर ही मुझे मिल गया, तो उसका ही इंडेक्स को रिटर्न कर दो, तो रिटर्न मिड। क्लियर है? हाँ भैया क्लियर है। या फिर इंडेक्स में मिड डाल दूंगा, लूप को ब्रेक कर दूंगा, कुछ भी आप कर सकते हो। क्लियर? आप ऐसा भी कर सकते हो कि इंडेक्स में मैंने मिड डाल दिया, अब मुझे आगे ढूंढने की जरूरत नहीं है, और इसको ब्रेक कर दो, ये भी मैं कर सकता हूं। ये क्लियर? हाँ भैया। अगला कंडीशन क्या हो सकता है एल्स if में, कि एरे का जो मिड मुझे दिया है वो छोटा है किससे, मेरे टारगेट वैल्यू से, तब मुझे किधर को जाना पड़ता है, राइट साइड को। जब मैं राइट साइड को जाता हूं तो वहां पे मुझे सिंपल सा start equal to mid plus one करना पड़ता है। वहां पे मुझे कोई भी इंडेक्स को स्टोर कराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये वैल्यू छोटी है किससे, मेरे टारगेट से। जब मैं फोर पे आया था तो फोर छोटा था किससे, फाइव से, तो फोर तो कभी यहां पे आ ही नहीं सकता, तो मुझे किधर को जाना था, राइट साइड में। राइट साइड में कैसे जाता हूं, ऐसे। और एल्स में क्या हो सकता है कि मेरा एरे का मिड ग्रेटर हो किससे, मेरे टारगेट से। उस केस में मुझे क्या करना है, अपने इंडेक्स के अंदर उस मिड को स्टोर करा दो, कि, क्योंकि वो प्रोबेबल वैल्यू हो सकती है, और चले जाइए आप लेफ्ट में। इतना ही मेरा code था, इतना ही था। तीनों कंडीशन मैंने लिख दी आपके सामने। तो बताइए चमका नहीं चमका? हाँ भैया, अब ये चमक चुका है। इसके टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगी, इसकी भी लॉग एन ही होगी। क्या होगी, ऑर्डर ऑफ लॉग एन ही होगी, क्योंकि Binary Search लग रहा है। स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी कितनी होगी, ऑर्डर ऑफ वन, क्योंकि कोई भी एक्स्ट्रा स्पेस मैंने यूज किया ही नहीं है। तो बताइए ये code क्या आपके समझ आया है नहीं आया? हाँ भैया आया है। भैया क्या इस इंडेक्स को आपने किसी भी वैल्यू से इनिशियलाइज नहीं किया था? जब हमने देखा था ना इंडेक्स को, मैंने किसी भी वैल्यू से इनिशियलाइज नहीं किया था। हाँ बात तो सही है। तो इसको इनिशियलाइज किस वैल्यू से करूं? किसी से तो करना पड़ेगा, ये करने की जरूरत ही ना हो, ये भी तो हो सकता है। मान लो ये आपको दे रखा one four six eight ten fourteen sixteen eighteen, और मान लो आपको कह रहा है कि ट्वेंटी टारगेट दे रखा ट्वेंटी, ट्वेंटी की सही पोजीशन क्या होगी, ट्वेंटी की सही पोजीशन क्या होगी? और उस क्वेश्चन में ये दिया रहता टारगेट ट्वेंटी दे रखा है, तो मैं क्या करता, मैं पहले मिडिल पे आता, मैं देखता यार एट तो छोटा है किससे, ट्वेंटी से, तो मुझे पता मेरा आंसर मुझे कहां मिलेगा, राइट साइड में। अभी इंडेक्स के अंदर कुछ स्टोर नहीं करा रखा, क्लियर है? हाँ मुझे पता राइट साइड में जाना पड़ेगा, इसका इंडेक्स स्टोर कराने की जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि यहां पे तो ट्वेंटी कभी आ ही नहीं सकता। मैं यहां पे आया, इसका मिडिल मान लो ये है, मैंने देखा यहां पे क्या वैल्यू रखी है फोर्टीन, फोर्टीन में क्या है ट्वेंटी से छोटा, तो मुझे पता है मेरा आंसर कहीं राइट साइड में होगा, ये सिक्सटीन और एटीन के बीच में। क्लियर? हाँ अब मैं यहां पे ढूंढूंगा मिडिल, तो उसको मिडिल ये वाला मिल गया। मैंने कहा सिक्सटीन में छोटा है उससे, किससे, जो जो ट्वेंटी से, तो मुझे पता है मेरा आंसर मुझे राइट साइड को मिलेगा। अब मेरे पास सिर्फ एटीन बचा हुआ है, एटीन ही क्या है, मिडिल है। क्या एटीन बड़ा है ट्वेंटी से या बराबर है? नहीं, छोटा है। छोटा है तो वो कहेगा कि आपको ट्वेंटी मिलेगा राइट साइड को। जब वो राइट साइड को जाएगा तो उसे कुछ भी नहीं दिखेगा। जब कुछ भी नहीं दिखा तो भाई लूप खत्म, लूप खत्म हो जाएगा। पहले यहां पे स्टार्ट रहा होगा, इसी को स्टार्ट पॉइंट कर रहा है, इसी को एंड पॉइंट कर रहा है। तो जब मैं राइट साइड में जाने के लिए बोलूंगा तो स्टार्ट एंड से आगे निकल जाएगा और लूप ब्रेक हो जाएगा, और इंडेक्स के अंदर कोई भी वैल्यू प्रेजेंट नहीं है।
और मेरा code मारेगा सीधा एरर इस वाले केस के लिए। समझ रहे हो? हाँ समझ रहे हो, क्योंकि इंडेक्स के अंदर कुछ भी स्टोर नहीं हुआ है। तो मैं क्या बोल सकता हूं कि इंडेक्स को अगर मैं इनिशियलाइज कर दूं किससे, एरे के साइज से, एन से, यहां पे एन क्या होगा 8, अगर इससे इनिशियलाइज कर दूं तो मेरी प्रॉब्लम ही रिजॉल्व हो जाएगी। बाकी हर केस के लिए ये कवर हो चुका है। तो इंडेक्स को आप इनिशियलाइज करोगे एन से या फिर 8 से, जो भी एरे का साइज होगा उससे मैंने इंडेक्स को इनिशियलाइज कर दिया। तो बताइए चमक रहा है नहीं चमक रहा है, है ना? क्योंकि मैंने देखा इंडेक्स के अंदर कोई भी वैल्यू नहीं जा पा रही थी, कुछ किसी से तो इनिशियलाइज करना पड़ेगा, है ना? तो ये मैंने किया। अब आप उसको ऐसे भी देख सकते हैं कि इंडेक्स को अपडेट कौन कर रहा है, सिर्फ एंड वाला। कौन? एंड वाला ही उसको अपडेट कर रहा है जब ये वाली कंडीशन चलेगी। बाकी ना तो ये और ये वाला, ये दो वैल्यू ही इंडेक्स को अपडेट कर रही है, ये उसको अपडेट नहीं कर रहा है। अब ऐसा हो सकता है ना कि स्टार्ट वाला ही हमेशा अपडेट हो, ये दो कंडीशन कभी चले ना, ये दो कंडीशन कभी चले ना, स्टार्ट ऐसे ऐसे आगे आगे करके मूव करता रहे। इसलिए आप समझ सकते हो कि मुझे अपडेट करना है, किससे अपडेट करूं, इस वाली वैल्यू से, एन से। मैंने देखा नहीं तीन कंडीशन है, तो मुझे पता है इंडेक्स यहां से अपडेट हो रहा है, यहां से अपडेट हो रहा है। कुछ code ऐसा हो सकता है कि सिर्फ यही वाली कंडीशन हमेशा ट्रू हो जा रही है, तो उस केस में इंडेक्स कभी अपडेट हुआ ही नहीं, तो मुझे उसे किसी चीज से तो इनिशियलाइज करना पड़ेगा। हाँ, तो किससे करा मैंने, एन से। क्लियर है? हाँ भैया क्लियर है। तो अब इसके चलते हम इंप्लीमेंटेशन पार्ट पे। अब हमें करना है Search Insert Position. अब सबसे पहले इसमें भी हम सेम काम कर रहे होंगे कि एक स्टार्ट ले लो, स्टार्ट को किससे इनिशियलाइज करूंगा, जीरो से। एक एंड होगा, उसको किससे इनिशियलाइज करना है, array dot size minus one. Clear? हाँ। और मुझे अपना एक आंसर वेरिएबल जिसको मैं रिटर्न कर रहा हूं, तो आंसर वाले को किससे इनिशियलाइज करूं, एरे डॉट साइज से। क्लियर है? हाँ भैया यहां तक क्लियर है। और लास्ट में मेरा मिड आ जाएगा, बस। ये आंसर वो होगा जो मुझे रिटर्न करना है, इसके जो उसकी सही पोजीशन होने वाली है वो मेरे आंसर के अंदर स्टोर होगा। अब फिर से वही लूप चलाना स्टार्ट करो, Binary Search लगाना स्टार्ट किया। सबसे पहले हम क्या ढूंढते हैं भैया, सबसे पहले ढूंढते हैं हम मिड। तो मिड का फॉर्मूला हमने लिख दिया, start plus end minus start divided by two, ये मैंने लिख दिया। अब यहां पे हमारे पास कुछ कंडीशन अराइज होंगी। अब वो कैसे होगा कि इफ, पहली कंडीशन यही होगी कि अगर मेरा एरे का मिड बराबर हो गया जो मुझे टारगेट वैल्यू दी गई है, क्लियर? हाँ भैया, तो मुझे पता है कि मुझे मेरा आंसर मिल गया है, वो क्या है, मिड, और इसको कर दो ब्रेक।
क्लियर? हाँ। अगला क्या हो सकता है एल्स इफ में, अगर मेरा एरे का मिड छोटा आता है किससे, मेरे टारगेट वैल्यू से, तो मुझे पता है मुझे किस साइड को जाना पड़ता है, टारगेट की स्पेलिंग गलत हो गई, मुझे जाना पड़ता है राइट साइड में। तो जब मैं राइट साइड में जाता हूं तो मुझे सिंपली मैं ऐसे करके मूव कर सकता हूं mid plus one. Clear? Else में कि जब मेरा एरे का मिड ग्रेटर होता है मेरे टारगेट से, तब मुझे पता है मुझे लेफ्ट साइड में जाना है और जिस इंडेक्स में मैं प्रेजेंट हूं उसको स्टोर भी करा दीजिए, तो वो मैं यहां पे कर रहा हूं। तो आंसर के अंदर क्या स्टोर करा देता हूं, मिड की वैल्यू, और एंड को ले जाता हूं लेफ्ट साइड को, इस टाइप से। क्लियर है? हाँ जी भैया क्लियर है। और जब ये आपका खत्म हो गया तो मैंने सिंपली रिटर्न कर देना है अपने आंसर को इस तरीके से। अब अगर मैं इसको रन करूं तो देखते हैं हमारा आंसर क्या आता है। तो हमारे तीनों टेस्ट केस पास, हमने किया इसको सबमिट और हुर्रे, हमारा code हो चुका है सक्सेसफुली सबमिट भी। तो आई होप आपको ये code अच्छे से समझ आया होगा कैसे हमने इसको सॉल्व किया। अब ये नहीं कि आप इसको ऐसे ही कर सकते हैं, आप इसको यहां से डायरेक्ट भी आप रिटर्न करवा सकते थे, रिटर्न जो भी मेरा मिड की वैल्यू थी, आप ऐसे भी कर सकते थे इसको, तब भी ये सक्सेसफुली रन करेगा। क्लियर है? हाँ जी भैया क्लियर है। तो बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अब जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन होने वाला है वो है Sqrt(x). एक नंबर आपको गिवन होगा और आपको बताना है उसका स्क्वायर रूट कितना है। मान लो आपको 100 गिवन है तो 100 का स्क्वायर रूट कितना होता है भैया 10, तो 10 मुझे आंसर में देना है। आपको 81 दिया है, उसका स्क्वायर रूट कितना होता है भैया 9। आपको 70 दिया है, उसका स्क्वायर रूट कितना होगा भैया, उसका होगा 8 पॉइंट समथिंग होगा। तो मैंने कहा पॉइंट वाले को हटाओ, सिर्फ 8 को आप आंसर में दे दो। क्लियर है? हाँ भैया यार ये क्वेश्चन तो किया हमने लूप से, तो यहां पे करने की क्या जरूरत है। मान लीजिए मुझे 100 का स्क्वायर रूट ढूंढना है, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, बहुत कुछ सिखा के आपको जाएगा। 100 का स्क्वायर रूट ढूंढना है तो मैं क्या करता हूं, पहले मैं 1 से लूप चलाना स्टार्ट करता हूं, ये करता हूं 1 से, 1 इंटू वन कितना होता है, 1 ही रहता है, अभी छोटा है 100 से। फिर 2 के लिए देखता हूं, 2 2 जा 4, अभी छोटा है, 3 3 जा 9, छोटा है। फिर 4 पे आता 4 4 जा 16, 5 5 जा 25, 6 6 जा 36, 7 7 जा 49, ठीक, 8 8 जा 64, 9 9 जा 81, 10 10 जा 100, एग्जैक्टली 100 के इक्वल आ गया। तो मैं बोल देता हूं ये मेरा आंसर। क्लियर है? मैंने यहां से जो भी नंबर है 100, 1 से स्टार्ट करना काउंटिंग शुरू करूंगा। पहले 1 पे चेक किया, 1 का स्क्वायर कितना होता है, उसने कहा 1 ही होता है, मैंने कहा उससे छोटा है। फिर 2 पे चेक किया, फिर 3 पे, फिर 4 पे, फिर 5 पे, फिर 6 7 8 9 10 11 12, ऐसे ऐसे करते मैं आगे बढ़ता गया, ऐसे करके।
यही किया मैंने, हाँ जी भैया। और जैसे ही मैं टेन पे पहुंचा वो उसके इक्वल हुआ और मैंने अपने लूप को ब्रेक कर दिया और अपना आंसर दे दिया टेन। यहां तक चमक रहा है, हाँ। मान लीजिए अगर ये ये ना होते हुए एट्टी होता तब क्या करता? तो मुझे पता है मैं वन से लेके एट्टी तक सबको चेक कर लूंगा। तो वन का स्क्वायर कितना होता है वन, टू का कितना होता है फोर, थ्री का कितना होता है नाइन, फोर का सिक्सटीन, फाइव का ट्वेंटी फाइव, सिक्स का थर्टी सिक्स, सेवन का फोर्टी नाइन, एट का सिक्सटी फोर, नाइन का एटी वन, एटी वन एट्टी से आगे निकल चुका है, ठीक। तो मुझे पता है नाइन तो उसका आंसर नहीं हो सकता, क्या हो सकता आंसर? उससे एक पहले वाला जो होगा एट पॉइंट समथिंग, तो मुझे सिर्फ एट को ही आंसर में देना है, तो इसका आंसर दे दूंगा मैं एट। क्लियर है? हाँ जी भैया क्लियर है। तो हमने जब इस मेथड से इसको सॉल्व करना चाहा तो इसके टाइम कॉम्प्लेक्सिटी कितनी रही होगी बताइए, जब मैंने इसको इस मेथड से करना रहा होगा, क्या आप गेस कर सकते हैं? ये आपके लिए होमवर्क है। क्या ये ऑर्डर ऑफ एन थी या फिर स्क्वायर रूट ऑफ या फिर या फिर अंडर रूट ऑफ एन थी? इनमें से इसका आंसर क्या है? ये था या ये था? ये आपके लिए होमवर्क है जब मैं ये कर रहा था। क्लियर है? हाँ जी भैया क्लियर है। ये आपके लिए होमवर्क है। मैंने कहा इससे बढ़िया मेथड अभी हमारे पास है, अब ये हो ये हो, इससे भी बढ़िया मेथड से मैं इसको सॉल्व कर सकता हूं कम टाइम में, ऑप्टिमाइज अप्रोच। कैसे भैया, वो अब हम देखते हैं। मैंने कहा मेरे पास यहां पे जब भी कोई नंबर गिवन है 80 है, मैं यहां पे एक पैटर्न देख पा रहा हूं। एक पैटर्न की अगर मैं बात करूं, मैं देख पा रहा था जब तक मैं इस इस एट तक नहीं पहुंचा था, किस एट तक? ये एट जो यहां पे गिवन था, थोड़ा पेन चेंज करता हूं, ओके। जब तक मैं इस एट तक नहीं पहुंचा था तो हर एक जो भी नंबर का मैं स्क्वायर कर रहा था वो सब 80 से छोटे थे। क्लियर है? जैसे मैं एट के इधर गया, नाइन, टेन, इलेवन, ट्वेल्व, थर्टीन, जिस पे भी जाऊंगा उनका जब स्क्वायर करूंगा वो 80 से बड़े आएंगे। ऐसे ही हो रहा था, इसके इधर वाले इससे छोटे हैं, इसके उधर वाले सब उससे बड़े हैं। एक पैटर्न बनता हुए मुझे नजर आ रहा है। इससे मुझे क्या फायदा मिलेगा? इससे मुझे क्या फायदा मिलेगा आंसर ढूंढने में? मैंने कहा बहुत सिंपल टास्क हो जाएगा। मैंने कहा मेरे पास वन से लेकर एट्टी तक नंबर है, मैं क्या करता हूं ठीक बीच वाले नंबर को उठाता हूं, ठीक बीच वाले वाले। इससे क्या होगा, मुझे केसेस को एलिमिनेट करने आ जाएंगे। जैसे मैंने अगर वन से लेकर मुझे एट्टी तक मुझे नंबर दिए हैं, मैं इसका अगर मिडिल वाला एलिमेंट ढूंढूं तो क्या आएगा, वन एट्टी के फोर्टी आएगा। फोर्टी का स्क्वायर कितना होता है, सिक्सटीन हंड्रेड। कितना होता है, सिक्सटीन हंड्रेड। तो मैं वहां पे कह सकता हूं अगर फोर्टी यहां पे आ रहा है, मैंने मिडिल एलिमेंट ले लिया वन और एट्टी का, क्लियर। मैंने कहा इसका आंसर कितना आ रहा है, सिक्सटीन हंड्रेड। सिक्सटीन हंड्रेड एट्टी से बहुत बड़ा नंबर है, बहुत बड़ा नंबर है। क्या मुझे अब इधर नंबर चेक करने की जरूरत है किसी को भी? फोर्टी वन पे, फोर्टी टू, फोर्टी थ्री, किसी पे भी चेक करने की जरूरत है? नहीं भैया, चेक करने की जरूरत नहीं है। तो इधर वाले केस तो मैं चेक ही नहीं करूंगा, आधे केस खत्म।
मुझे किधर को चेक करना पड़ेगा? लेफ्ट में। ओ भैया ये तो बहुत ही मस्त अप्रोच होता है आपने, कुछ कुछ तो लग रहा है थोड़ा, अभी ये थोड़ा समझ नहीं आया पर लगा है कि कुछ बढ़िया हुआ है। मैंने कहा मुझे क्या करने पड़ते हैं, वन से लेके एन तक के नंबर होते हैं, वन से लेके एन तक के नंबर। मैंने आधे केस ऐसे ही उड़ा दिए। कैसे? मैंने मिडिल वाला एलिमेंट लिया और देखा क्या उसका, जब मैं स्क्वायर करता हूं फोर्टी इंटू फोर्टी सिक्सटीन हंड्रेड होता है, वो हमेशा एट्टी से बड़ा आ रहा है क्योंकि एट्टी का मुझे स्क्वायर रूट निकालना है, वो एट्टी, एट्टी से बड़ा आ रहा है। तो मुझे पता है forty one, forty two, forty three, forty four किसी पे चेक करके कुछ फायदा नहीं है, नहीं है भाई फायदा, क्यों चेक करूं, शादी हो केस। मैंने कहा अब मुझे सिर्फ लेफ्ट साइड में चेक करना है। ओके ओके, तो मैं बोल सकता हूं अब मुझे थर्टी नाइन से लेफ्ट साइड में जाने के लिए अब वन तक के नंबर पे चेक करना पड़ेगा। हाँ भैया, अब थर्टी नाइन वन कितना होता है, फोर्टी डिवाइडेड बाई टू कितना होता है, ट्वेंटी। तो मान लो ट्वेंटी आपका कहीं यहां पे लाई कर रहा है, मान लो ऐसे करके ट्वेंटी इसको बोल देता हूं, इसको एट्टी बोल देता हूं। ट्वेंटी का स्क्वायर कितना होता है, फोर हंड्रेड। क्या ट्वेंटी आंसर हो सकता है? नहीं। क्यों? क्योंकि फोर हंड्रेड एट्टी से बहुत बड़ा है। क्या अब मुझे twenty one, twenty two, twenty three, twenty four, twenty five, twenty six उन पे चेक करने की जरूरत है? नहीं। क्यों? क्योंकि वो भी उससे बड़े होंगे, वो तो आंसर का पार्ट हो ही नहीं सकता। क्लियर है? हाँ जी भैया क्लियर है। तो मैंने कहा ये वाले केस मत करो, अब आप नाइनटीन से लेके वन तक के नंबर पे चेक करो। अच्छा, अब मैंने इसको बोल दिया तुझे वन से लेके नाइनटीन तक के नंबर पे चेक करना है, वन से लेके नाइनटीन तक। तो इसको एक बार रिमूव कर लेता हूं। अब वन से लेके नाइनटीन मेरे पास बचा हुआ है, मिडिल क्या होगा इनका, one plus nineteen divided by two twenty, क्या आएगा, टेन आएगा। टेन का स्क्वायर कितना होता है बताइए, टेन का स्क्वायर कितना होता है भैया, टेन का स्क्वायर होता है हंड्रेड, हंड्रेड भी इससे बड़ा है, हंड्रेड भी इससे बड़ा है। अब मुझे इलेवन, ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन किसी पे भी चेक करने की जरूरत नहीं है, मुझे पता है उन पे चेक करने की जरूरत ही नहीं है क्योंकि वो भी उससे बड़े ही आंसर आएंगे, आंसर नहीं मिलेगा मुझे वहां से। मुझे पता जो आंसर लाई करेगा इस साइड को ही करेगा। तो मैं बोलूंगा किधर को आ जाओ, लेफ्ट साइड में। अब मैं बोलूंगा वन से लेकर नाइन तक के नंबर पे चेक कीजिए। अब इसमें देखते हैं कि भाई ये मेरा था, मुझे एट्टी के लिए आंसर चाहिए था, मेरा वन था और नाइन, ये वाले केस के लिए अब चेक करने की जरूरत नहीं है, इनके बीच में कहीं आंसर लाई कर रहा होगा। इसका मिडिल एलिमेंट क्या होगा भैया, five, one plus nine ten divided by two five, five का स्क्वायर कितना होता है, ट्वेंटी फाइव। ट्वेंटी फाइव क्या एट्टी से छोटा है? है। क्या ये आंसर हो सकता है? मैंने कहा हो सकता है, प्रोबेबल आंसर में फाइव हो सकता है। ऐसा क्यों बोल रहा हूं? जब मैं इधर को आ रहा तब तो नहीं बोल रहा, जब मैं यहां से इधर को जा रहा हूं आप बोलते रहो। मान लो जब मैं एट एट का कभी नंबर आया, एट एट या सिक्सटी फोर आया, ठीक, तो मैं एट को आंसर में कैसे निकालूंगा? मैं उसको पोटेंशियल आंसर तो मानूंगा एटलीस्ट कि ये पोटेंशियल आंसर है मेरा, क्योंकि मुझे पता है कि eight point something into eight point something eighty को बना सकते हैं।
क्लियर? हाँ, इसलिए मैंने बोला कि यार 8 मेरा पोटेंशियल आंसर हो सकता है जब भी ये लेस देन इक्वल टू 80 रहे, ये पोटेंशियल आंसर मेरा हो सकता है। क्लियर है? हाँ जी भैया क्लियर है। ये ये चमक रहा है? हाँ चमक रहा है। तो मैंने वही 5 के लिए भी कहा कि क्या पता 5 मेरा पोटेंशियल आंसर हो, क्या पता अगर मैं इसको अग, अगली बार जब मैं राइट साइड को जाऊं और मुझे एक ऐसा नंबर मिले जो 80 को क्रॉस कर जाए तो मेरे पास इसकी एक्सेस नहीं छूटनी चाहिए, इसलिए मैंने इसको पोटेंशियल आंसर मान लिया। जैसे मैंने यहां पे माना कि मुझे पता है एट इंटू एट करूंगा 64 आएगा, मुझे पता है इसका आंसर 80 होने वाला है। क्लियर? 80 इसका आंसर होने वाला है, इसलिए मुझे 8 को भी स्टोर कराना पड़ेगा उस टाइम पे जब मैं 8 पे चेक कर रहा हूं। जब भी उससे छोटी वैल्यू होंगी उनको मैं पोटेंशियल आंसर मानूंगा, फाइनल आंसर नहीं, पोटेंशियल। क्लियर? हाँ। अब मुझे पता है 25 क्या है, छोटा है 80 से, ठीक, उसको इसके पास जाना है, 80 के पास जाना है। कैसे जा पाएगा 80 के पास? राइट साइड को जाएगा, लेफ्ट साइड को जाएगा? जाहिर सी बात है राइट साइड को जाएगा। उसे 4 3 2 इन पे चेक करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मुझे पता है 4 का स्क्वायर कितना होने वाला है, 16, वो 80 से छोटा ही होगा। 3 का स्क्वायर कितना होगा, 9, वो भी 80 से छोटा ही होगा। तो लेफ्ट साइड वालों को चेक करने की जरूरत ही नहीं है। किधर को बोलूंगा, राइट साइड को आप चेक करो। तब मैं बोलूंगा उसने 6 से लेके 9 तक के नंबर को चेक करो। अब आपका ये कुछ ऐसा दिख रहा होगा, अगर इसको मैं थोड़ा रब कर दूं कि 6 से लेके 9 तक के नंबर को चेक करो। क्लियर? इनका मिडिल एलिमेंट क्या होगा, 7 होगा। 7 पे चेक किया, 7 का स्क्वायर कितना होता है, 49, 49 भी क्या होता है, 80 से छोटा। तो मैंने कहा ये भी मेरा कोई पोटेंशियल आंसर हो सकता है कि 7 point something point 7 point something क्या पता 80 को बना दे। तो मैंने अब इसको हटा के 7 यहां पे लिख दिया। पोटेंशियल आंसर को मैं यहां पे डाले जा रहा हूं। क्लियर है? अब मुझे पता है 49 क्या था, छोटा था, उसको 80 के और करीब लेके जाना पड़ेगा। तो करीब कैसे जाएगा, जब वो राइट साइड को मूव करेगा। तो अब ये राइट साइड को गया, इधर चला गया। 8 से लेके 9 तक पे आप चेक कीजिए, इन दोनों का मिडिल क्या होगा, 8 प्लस 9 डिवाइडेड बाय 2, 8 ही आएगा। 8 का स्क्वायर कितना होता है, 64। 64 क्या लेस देन 80 होता है? हाँ जी भैया होता है, हाँ जी। तो मैंने बोला क्या ये मेरा पोटेंशियल आंसर हो सकता है? उसने कहा हो सकता है। तो 8 को अपडेट कर दिया आंसर। और अब मैं किधर को जा सकता हूं, मुझे पता 64 छोटा है, उसे अभी और नजदीक जाना है 80 के। उसने कहा राइट साइड में चली जाइए। जब राइट साइड में जाएगा तो मेरे पास सिर्फ 9 ही बचेगा। तो यही मेरा स्टार्ट है, यही मेरा एंड है। इसका भी सेम काम करूंगा, मिडिल ढूंढने की कोशिश करूंगा। क्या आएगा इसका मिडिल, 9 9 जा 81, 81 क्या आता है, 80 से छोटा आता है। क्लियर है? जब ये वाली कंडीशन आती है तो क्या कहता है कि भैया लेफ्ट साइड को जाइए। तो लेफ्ट साइड को अगर मैं जाने की कोशिश करूंगा तो एंड यहां पहुंच जाएगा और स्टार्ट यहीं रह जाएगा और मेरा लूप ब्रेक हो जाएगा और मुझे मेरा फाइनल आंसर मिल गया।
तो बताइए ये चीज चमकी या नहीं चमकी? मैंने क्या किया अपने पूरे code में, मैंने सिंपली क्या करा, मैंने मिडिल वाला एलिमेंट को पकड़ा, उसका स्क्वायर किया, और जो गिवन नंबर है अगर वो उसको एक्सीड कर जा रहा है गिवन नंबर को, तो मुझे पता है यार राइट साइड में जाके मुझे कुछ फायदा नहीं होने वाला, क्योंकि सब उसको एक्सीड कर जाएंगे। जो भी उसका आंसर होगा वो लेफ्ट साइड में ही कहीं एग्जिस्ट कर रहा होगा। क्लियर? वही अगर मैं किसी मिडिल वाले नंबर पे हूं, अब मैंने मिडिल नंबर वाले का स्क्वायर किया, अब वो उस गिवन नंबर से छोटा आ रहा है, तो मुझे पता है वो पोटेंशियल आंसर हो सकता है, कंफर्म नहीं हूं कि है ही है, मैं कह रहा हूं उसका पोटेंशियल आंसर हो सकता है, इसलिए मैंने उसको स्टोर करके रख दिया। तब मैं राइट को मूव किया, क्या पता और कोई हो जो उसके और नजदीक जा पाए। क्लियर है? हाँ, तो मैं इसीलिए इस code में ये चेंजेस कर रहा था। तो बताइए चमक रहा है नहीं चमक रहा है? हाँ भैया चमक रहा है। मैंने कहा इसकी कंडीशन क्या होंगी, एक आंसर ले लेते हैं प्यारा सा, जिसमें मैं आंसर स्टोर करके रखूंगा। क्लियर है? हाँ। तो मैंने कहा कंडीशन तो वही रहेंगी अपनी वाइल लूप वाली, कि while start less than equal to end. Clear? Starter start को किससे इनिशियलाइज करूंगा बताइए? वन से। और एंड को किससे इनिशियलाइज करूंगा? जो गिवन एक्स रहेगा या नंबर रहेगा, जो भी रहेगा। सबसे पहले मिड वाली वैल्यू मैंने ले ली, क्या ले ली? मिड वाली। मिड, मिड में क्या आएगा? Start plus end divided by two, या फिर इसको थोड़ा अच्छे फॉर्म में लिखते हुए ऐसे करके हम लिख देंगे ताकि ओवरफ्लो ना करे। क्लियर है? हाँ भैया क्लियर है। अब यहां पे क्या क्या कंडीशन हो सकती है? पहली कंडीशन ये हो सकती है कि ये है ना मिड, जो मिड वाला एलिमेंट निकाल लो मैं नंबर, अगर मिड इंटू मिड मेरे टारगेट के बराबर आ जाए तो मुझे तो मेरा आंसर मिल गया है ना, आंसर के अंदर स्टोर करा रहा था तो आंसर के अंदर मैं मिड को स्टोर करा दे रहा हूं, और अब मुझे आगे और चेक करने की जरूरत नहीं है। अगर mid into mid equal to x आ गया तो मुझे पता वो स्क्वायर ही है, ठीक, तो मिड को मैंने स्टोर करा दिया, लूप को ब्रेक करा दिया। अगली क्या हो सकती है कि एल्स if, else if में क्या हो सकता है कि मैंने मिड इंटू मिड करा, अब वो अगर छोटा आ रहा है किससे, मेरे एक्स से, तो मैंने क्या बोला, जब वो छोटा आ रहा है तो मैंने बोला था किधर को जाना पड़ेगा, राइट साइड को जाना पड़ेगा, तो पहले आंसर में मिड को स्टोर करा लो और फिर आप राइट साइड में चला जाइए। और एल्स में अगर ये बड़ा आ रहा है तो मुझे पता है मुझे लेफ्ट साइड में आना है, तो लेफ्ट साइड में आने के लिए end equal to mid minus one.
बस ये मेरा लूप खत्म। अब प्रॉब्लम भी मेरी रिजॉल्व हो गई। तो बताइए चमका नहीं चमका ये कॉन्सेप्ट? हाँ जी भैया, ये चमका नहीं चमका। हाँ, मैंने कहा एक और एग्जांपल अगर मैं आप, आपसे बोलूं कि आपको निकालना है 49, 49 का निकालना है, ठीक है, यहाँ पे वन दे रखा है। पहले मिडिल वाला एलिमेंट क्या होगा इसका, 25 होगा। 25 का स्क्वायर कितना होता है, 625। 625 49 से बड़ा है, क्योंकि 49 का मुझे आंसर निकालना था, है ना बड़ा, तो मुझे क्या इधर को इसका आंसर मिल सकता है 26, 27, 28, तो कोई उसका आंसर नहीं हो सकता। तो ये आधे केस मैंने ऐसे रिमूव कर दिए, मुझे पता है इसका आंसर होगा इस साइड को। क्लियर है? हाँ, लेफ्ट साइड में इसका आंसर हो सकता है, कहां से कहां के बीच, वन से लेकर 24 के बीच। अब मैं इसके पोटेंशियल आंसर को देख रहा हूं 12 को, मिडिल वाला 12 का स्क्वायर कितना होता है 144, 49 से बड़ा होता है। क्या 13, 14, 15 किसी पे चेक करने की जरूरत है? नहीं है। तो ये वाले आधे केस भी मैंने हटा दिए, मुझे पता इसका आंसर लेफ्ट साइड में एग्जिस्ट करेगा। तो वन से लेके 11 तक नंबर है, मिडिल वाला एलिमेंट उठाया, क्या आया 6। 6 का स्क्वायर कितना होता है, 6 का स्क्वायर कितना होता है 36 होता है। क्या 36 बड़ा है 49 से या इक्वल है? नहीं, छोटा है। तो मैंने बोला प्रोबेबल आंसर में 6 को रख दीजिए, ये मेरा आंसर हो सकता है। क्या था 6 point something into 6 point something, क्या पता उसको बना दे, क्या पता, मुझे क्या पता, क्या पता बना दे, इसलिए मैंने रख दिया। क्लियर है? हाँ, तो मुझे पता है 36 छोटा था किससे, 49 से, ठीक। मुझे अब किस साइड को जाना पड़ेगा, राइट साइड को। राइट साइड को क्यों जाने के लिए कह रहा हूं मैं, क्योंकि मुझे उसको उसके पास लेके जाना है, ठीक। जब बड़ी वैल्यू आ रही थी 49 से तो मैं उसको लेफ्ट की ओर लेके आ रहा था, जब छोटी वैल्यू आ रही है तो मैं उसको राइट की ओर लेके जा रहा हूं ताकि वो उसके पास आए। क्लियर है? हाँ, तो वही मैंने इसको बोला राइट साइड में आप चले जाइए। तो अब मेरा पास बचा है सेवन से लेके इलेवन तक, ये स्टार्ट हो गया, ये एंड हो गया। अब ये कुछ ऐसा दिख रहा है, ग्यारह सात अठारह, नौ पे चेक किया, नाइन का स्क्वायर कितना होता है 81। क्या 81 49 से बड़ा है? है। तो मैंने बोला भैया लेफ्ट साइड में आप चेक करो सेवन से लेके एट तक। क्लियर? सेवन एट का मिडिल क्या होगा, seven plus eight fifteen divided by two क्या आता है, सेवन ही आता है। मैंने यहां पे चेक किया, सेवन का स्क्वायर कितना आता है 49, 49 इक्वल टू 49। मैं डायरेक्ट सेवन को आंसर में दे दूंगा, आंसर के अंदर सीधा सेवन को अपडेट कर दो और लूप को ब्रेक कर दो। अब आगे चेक करने की जरूरत नहीं है। यही मैंने यहां पे किया था, यही मैंने यहां पे किया था। आई थिंक ये चमक रहा होगा। हाँ, अब इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी कितनी होगी? मैंने क्या किया, आधा आधे केस को हमेशा हटा रहा था। पहले अगर आपके पास सौ साइज का एरे था तो पहले उसको पचास कर दिया, एरे नहीं, अगर हंड्रेड का मैं नंबर ढूंढ रहा हूं तो पहले मैंने फिफ्टी पे चेक किया, यहां से या तो मैं लेफ्ट जाऊंगा या तो राइट जाऊंगा, तो आधे केस आपके हट गए। फिर वो फिफ्टी में से मैं ट्वेंटी फाइव के लिए गया तो ट्वेंटी फाइव केस ऐसे ही हट गए। ऐसे करते करते मैं आधा आधा करते हुए चीजों को चल रहा हूं, तो इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हो जाएगी ऑर्डर ऑफ लॉग एन। और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी कितनी हो जाएगी, कोई स्पेशल स्पेस यूज किया आपने? नहीं, ऑर्डर ऑफ वन। तो बताइए ये क्वेश्चन चमका नहीं चमका? हाँ भैया चमक गया। तो क्या हम इसके सॉल्यूशन की ओर बढ़ सकते हैं? हाँ जी भैया बढ़ सकते हैं। तो चलो इसके सॉल्यूशन को भी अच्छे से चमकाते हैं। अब है हमारे पास Sqrt(x), इसको हमने बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से सीखा है। तो भैया सबसे पहले इसमें भी इंटीजर स्टार्ट कहां से स्टार्ट करूं? भैया जीरो से। अगला एंड, एंड कहां पे हो गए? एक्स पे। क्लियर? हाँ जी भैया, एक मिड वैल्यू होगी और एक अपना आंसर होगा। ये चारों चीजें मैंने लिख दी। अब पहले हम लूप बनाना स्टार्ट करते हैं। While start less than equal to end, हम लूप के अंदर आ चुके हैं। सबसे पहले मिड एलिमेंट को ढूंढिए, तो वो हम ऐसे करके ढूंढ सकते हैं। अब तो शायद इसकी बहुत बच्चों को प्रैक्टिस हो गई होगी अच्छे से, हुई नहीं हुई? हाँ भैया हो गई। अब सबसे पहले मैं क्या करूंगा, कंपेयर करूंगा, क्या mid into mid equal to equal to किसके बराबर है, जो भी मुझे एक्स के बराबर है। अगर हो गया तो मैं सिंपली यहां से रिटर्न कर सकता हूं मिड को, मुझे और आगे जाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मुझे अपने आंसर को ही रिटर्न इसमें करना है। ये फंक्शन दिया है उसमें मुझे इस मिड को रिटर्न करना है, तो यहां से मैं सीधा अपने आंसर को रिटर्न कर सकता हूं। क्लियर? हाँ जी भैया। अगला कंडीशन क्या हो सकता है कि else if mid into mid, अगर मेरा क्या आता है, छोटा आता है मेरे एक्स से, तो मुझे किधर को मूव करना पड़ता है, राइट साइड को। राइट साइड में मूव होने से पहले मुझे उसको आंसर के अंदर स्टोर कराना पड़ता है मिड को, जो हमने देखा था। और स्टार्ट इक्वल टू कर दीजिए आप मिड प्लस वन, और लास्ट में एल्स में मैं क्या कर दूंगा, end equal to mid minus one. हाँ जी भैया आ गया समझ। अब जब मैंने ये कर लिया तो लास्ट में मैं अपने रिटर्न किसको कर दूंगा, जो भी मेरा आंसर निकला था। भैया वहां पे तो आपने थोड़ा अलग तरीके से समझाया था, मैंने कहा आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। कैसे, कि आंसर में मैंने मिड को स्टोर करा दिया और ब्रेक कर दिया लूप को। आप ये भी कर सकते हैं, आप दोनों में से कोई भी प्रोसेस को फॉलो कर सकते हैं। ये क्लियर है, तीनों स्टेटमेंट क्लियर है, इफ वाली, एल्स इफ वाली और एल्स वाली। जब मिड इंटू मिड की वैल्यू छोटी होती है किससे, मेरी टारगेट वैल्यू एक्स से, ठीक, तो मुझे किधर को मूव करना पड़ता है, राइट साइड को। और राइट साइड में मूव होने से पहले मुझे क्या ध्यान रखना है कि मिड को स्टोर कराते हुए चलो। हाँ जी भैया, और नहीं तो अगर मुझे लेफ्ट साइड को मूव करना है तो end equal to mid minus one. क्या ये हमारा चलेगा? तो एक बार इसको रन करते हैं। इसको हमने रन किया, इसने मस्त सारे टेस्ट केस पास कर दिए दोनों। अब अगर मैं इसको सबमिट करूंगा, क्या हमारा code अच्छा है या बुरा है? तो देखिए इसने दिया है हमें एरर। पहला एरर इसने दिया है मुझे इंटीजर ओवरफ्लो का।
किसका? इंटीजर ओवरफ्लो। और कौन सी लाइन पे दिया है? कैरेक्टर 18। तो वो कह रहा है कि इस वाली लाइन में एरर है इंटीजर ओवरफ्लो का। तो क्या आप में से कुछ बच्चे इस ओवरफ्लो को हटा सकते हैं? मैं आपसे प्रश्न पूछ रहा हूं। जी हाँ भैया, हम हटा सकते हैं। यह ओवरफ्लो किसकी वजह से आ रहा होगा? मिड इंटू मिड की वजह से, क्योंकि मिड एक बहुत बड़ी वैल्यू है, मिड एक बहुत बड़ी वैल्यू है। जब वो दोनों बड़ी वैल्यू मल्टीप्लाई हो रही है तो वो एक इतनी बड़ी वैल्यू बना रहे हैं जो इंटीजर के अंदर स्टोर हो ही नहीं सकते। तो भैया इसको कैसे हैंडल करेंगे? तो मैंने कहा इसको हैंडल करने का बहुत आसान तरीका है। यहां वो मिड मल्टीप्लाई हो रहा था, उधर जाके डिवाइड कर दो तो वो खुद ही हैंडल हो जाएगा। चमक गया? हाँ भैया, क्योंकि मुझे पता है अब यहां एक छोटी वैल्यू क्रिएट होगी और यहां भी छोटी वैल्यू ही रहेगी, तो उनको मैं कंपेयर कर सकता हूं। अगला चेंज मुझे यहां पे भी करना पड़ेगा कि मिड को दूसरी साइड लेके चले जाओ, बस डिवाइड में। ऐसे करके आप इनको हैंडल कर सकते हैं, छोटी छोटी चीजें। क्या अब मेरा code पूरी तरीके से ऑप्टिमाइज है? देखते हैं क्या हमारे कुछ केसेस बच रहे हैं। तो अब इसने फिर से एरर मारा है कि भैया आपका code x equal to zero पे रन नहीं कर रहा है। क्लियर? रन टाइम एरर दे रहा है जब मैं डिवीजन बाय जीरो कर रहा हूं। तो मतलब हमारा जो हमने code लिखा है वो कुछ टेस्ट केस के लिए फेल हो रहा है, तो उसको कैसे हैंडल करें? तो आपने जब प्रॉपर कोडिंग में आते हैं तब आपको पता चलता है कि यार टेस्ट केसेस को कैसे हैंडल करना है। जब मैंने देखा यार जब मिड की वैल्यू जीरो होगी तो x डिवाइडेड बाय जीरो ये कंडीशन हैंडल नहीं कर सकता कोई भी, है ना, वो अनडिफाइन है। वन डिवाइडेड बाय जीरो क्या है? अनडिफाइन है। तो मतलब उसको मुझे भारी डिफाइन करना पड़ेगा। तो लीजिए, मुझे पता है अगर x की वैल्यू क्या हुई इक्वल टू इक्वल टू जीरो होती है, ठीक, तो मेरा आंसर क्या होगा? जीरो ही होगा। तो मैंने यहीं से रिटर्न जीरो कर दिया, नहीं जाना तुझे अंदर। क्लियर? क्या अब ये प्रॉपर तरीके से रन करेगा? अभी भी दो टेस्ट के, क्या अब ये प्रॉपर तरीके से काम करेगा? देखते हैं। फिर से, फिर से इसने एरर मारा है। अब इसने क्या कहा है? Division by zero undefined behaviour for x equal to one. One के लिए इसने अनडिफाइंड बिहेवियर दिया है जब मेरा इनपुट वन था, तो वन पे भी एक एरर आ रहा है। वन को कैसे हैंडल करूं? ऐसा क्यों किया उसने वन के लिए? क्योंकि मुझे पता है x के अंदर किसकी वैल्यू आएगी? वन की। तो जीरो प्लस वन का जो मिड आएगा वो जीरो ही आएगा, इसलिए उसने उसके लिए एरर मारा है। तो मैं समझ सकता हूं कि यहीं पे अगर मैं वन को भी हैंडल कर दूं, अगर मैं इसको ऐसा लिख दूं x लेस देन टू हो तो रिटर्न कर देना x को ही। क्लियर है? हाँ जी भैया क्लियर है। अब देखते हैं हमारा code चलता है नहीं चलता। अब हमारा code बिल्कुल अच्छे तरीके से चल गया। इसने पहले run time, run time, run time और लास्ट में एक्सेप्टेड। तो एक चीज हमेशा याद रखना, आपका code जब भी एरर मारेगा या तो वो किसी एक्सट्रीम वैल्यू के लिए मारेगा, ठीक, इंट मैक्स टाइप की बड़ी वैल्यू के लिए, या वो इंट मिन वैल्यू के लिए, या फिर वो जीरो वन टू इनके लिए एरर मारेगा। हमेशा याद रखना।
इन छोटी छोटी चीजें जिनको आप सीख सकते हैं उनके साथ आप इंप्रूव कर सकते हैं। अब हमने अपने पूरे code को ऑप्टिमाइज बना दिया। अब बहुत बच्चे बोलेंगे भैया ये क्या करा आपने, if x less than two return x। मैंने कहा अगर x छोटा होता है टू से तो सीधा x को ही रिटर्न कर दो, अगर x जीरो है तो जीरो रिटर्न, x वन है तो वन रिटर्न। मुझे पता है जीरो का अंडर रूट क्या होगा, जीरो ही बोल देंगे, वन का क्या होगा, वन ही होगा। बस ये मैंने कर दिया और मैंने अपने सारे केसेस को हैंडल कर दिया। आई थिंक अब क्लियर होगा ये क्वेश्चन। हाँ भैया, तो इसकी जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी निकली वो कितनी निकली भैया, वो निकली है अपनी लॉग एन। तो आई थिंक ये भी आपको अच्छे से चमक गया होगा बढ़िया से। चलो अपने चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब जो हमारा लास्ट प्रॉब्लम है वो ये रहा। आपको एक एरे गिवन है जो एक सॉर्टेड फॉर्म में है, वो भी स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग, सारी वैल्यू डिफरेंट है, सारी वैल्यू डिस्टिंक्ट ये गिवन है, और ये किस फॉर्म में, इंक्रीजिंग ऑर्डर में। क्लियर? वो पूछ रहा है आपको, आपको ढूंढना है kth पॉजिटिव मिसिंग इंटीजर, मतलब kth पॉजिटिव कौन सा नंबर इसमें मिस है। मतलब ये रहा, मैं वन से काउंटिंग शुरू करूंगा, मैंने कहा वन क्या इसमें प्रेजेंट है, नहीं है, तो वन इसमें मिसिंग है। क्या टू इसमें प्रेजेंट है, है। थ्री इसमें प्रेजेंट है, है। फोर इसमें प्रेजेंट है, है। फाइव इसमें प्रेजेंट है, नहीं है। तो सेकंड पॉजिटिव मिसिंग इंटीजर मेरा फाइव रहा। अगर ये मुझे k इक्वल टू फाइव के लिए पूछता है कि फिफ्थ पॉजिटिव मिसिंग इंटीजर कौन सा है, तो पहला ही तो ये निकल गया, दूसरा ये निकल गया, तीसरा क्या सिक्स प्रेजेंट है, नहीं है, तीसरा मेरा ये हो गया। क्या सेवन प्रेजेंट है, उसने कहा है। क्या एट प्रेजेंट है, उसने कहा नहीं है, तो फोर्थ ये हो गया। क्या नाइन प्रेजेंट है, नहीं है, तो फिफ्थ मेरा ये हो गया। इस तरीके से मुझे अपना आंसर देना है नाइन। इस क्वेश्चन को हम कल सॉल्व कर रहे होंगे, पर उससे पहले, जाने से पहले आप इसको खुद से एक बार ट्राई करें। जब तक ट्राई नहीं करोगे तब तक आपको सफलता नहीं मिलेगी। पहले इसको ब्रूट फोर्स से सॉल्व करना, नहीं बनेगा, अगर बन गया तो बढ़िया, नहीं बना तो ट्राई करना, वरना मैं कल सॉल्व करा दूंगा। जो बना देते फिर इस आप सोचना कि इसमें Binary Search का कॉन्सेप्ट क्यों लगा है, सिंपल सा, क्लियर? हाँ। अब जो एक आखिरी क्वेश्चन जो आपको करना है, मान लो ये एक एरे आपको गिवन है ऐसे करके two four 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 five six, इसमें मुझे काउंट करना है। एक एरे गिवन है इंक्रीजिंग ऑर्डर में, स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग नहीं है, इंक्रीजिंग ऑर्डर है। इसमें मुझे काउंट करना है किसकी, फोर की अकरेंस, कि फोर इसमें कितनी बार आया। तो मैं देख पा रहा हूं इसमें एक दो तीन चार, चार बार फोर आया, तो ये मुझे आउटपुट में देना है। क्वेश्चन क्लियर है? एक एरे गिवन रहेगा, ठीक है, ऐसे इसमें चार नंबर सारे गिवन है, एक टारगेट वैल्यू रहेगी फोर की उसकी occurrence को आपको आउटपुट में देना है कि ये कितनी बार आया। तो मैंने देखा ये चार बार ही आया, कितनी बार आया, चार बार, तो चार को मुझे आउटपुट में देना है। तो इसको आप सॉल्व कैसे करोगे? क्या मैं मैनुअली सॉल्व करूं इसे लीनियर सर्च से, उससे कर सकते हो, या फिर जो कॉन्सेप्ट हमने सबसे पहले पढ़ा था इस क्लास में कि अगर मैं इसकी फर्स्ट अकरेंस ढूंढ लूं, ये है zero one two three four five six, और लास्ट अकरेंस ढूंढ लूं तो ये फोर्थ इंडेक्स में लास्ट फर्स्ट वाली इसमें फोर में से वन किया थ्री, इसमें अगर एक ऐड कर दूंगा तो चार आ जाएगा, चार मेरा आंसर। तो जो पहला कॉन्सेप्ट हमने पढ़ा था वही कॉन्सेप्ट यहां पे यूज हो रहा है। अगर मैं फोर की फर्स्ट और लास्ट अकरेंस ढूंढ लूं तो मैं गिन सकता हूं कि उसमें उनके बीच में चार नंबर प्रेजेंट होंगे, वही मैंने करा है, और तब हम इस प्रॉब्लम को लॉग एन टाइम में सॉल्व कर सकते हैं, वरना लीनियर सर्च से कितना टाइम लगेगा, ऑर्डर ऑफ एन टाइम। चमक रहा है नहीं चमक रहा है? हाँ, तो भाई आज जो क्वेश्चन दिए उनको प्रैक्टिस करो, कुछ क्वेश्चंस आपको होमवर्क सीट में मिलेंगे उनको प्रैक्टिस करो, और कल जो Kth मिसिंग वाला है हम उसको डिस्कस कर रहे होंगे। तो मिलता हूं आपको कल की वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।